तो अगर तुम इस वीडियो को देख रहे हो तो मैं ये मान के चल रहा हूँ कि तुमने पिछली सारी वीडियोस देख रखी है। अगर नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट की लिंक है, वहाँ पे जाके सारी वीडियोस को देखो, क्योंकि इस वीडियोस में हम ऊप्स के बारे में पढ़ने वाले हैं। ऊप्स क्या होता है तो ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग के बारे में पढ़ने वाले हैं, php के अंदर कैसे होता है। अगर तुमने पहले ऊप्स पढ़ रखा है सी प्लस प्लस के साथ या सी के साथ, सी के साथ तो ऊप्स होता ही नहीं है, सी प्लस प्लस के साथ या जावा के साथ, तो तुम्हें थोड़ा अलग दिखेगा यहाँ पे, पर ऊप्स का मेन मेन जो कॉन्सेप्ट्स होते हैं क्लासेस का और ऑब्जेक्ट्स का, वो सेम होता है हर जगह। तो hey guys, मैं Ninja and you watching my channel, और मैं वेब डेवलपमेंट से रिलेटेड वीडियोस लेके आता रहता हूँ। तो अगर तुम इंटरेस्टेड हो प्रोग्रामिंग सीखने में, वेब डेवलपमेंट सीखने में और प्रोजेक्ट्स बनाने में, प्रैक्टिकल प्रोजेक्ट्स बना के सीखने में चीज़ों को, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। एंड जो लोग ऑलरेडी सब्सक्राइब कर चुके हैं, without wasting any time start करते हैं। तो जैसा कि मैंने बोला, अगर तुमने पिछली वीडियोस नहीं देखी है तो तुम्हें सारी वीडियोस देख लेनी चाहिए, क्योंकि मैं इसमें फंक्शंस और एरेज और बहुत सारी चीज़ों के बारे में बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे यूज़ करूँगा, Constant भी यूज़ करूँगा। अब मैं ए बी सी डी नहीं पढ़ाने वाला यहाँ पे php का, क्योंकि मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ। तो अगर तुमने नहीं देखा है तो जाके देखो, थोड़ा प्रैक्टिस भी कर लो, देन इस वीडियो को देखना, क्योंकि वीडियो को जब तुम स्टार्टिंग से देखोगे तो तुम्हें लगेगा कि ये तो ईजी है, ये तो समझ आ रहा है, फिर धीरे धीरे कहोगे नहीं ये थोड़ी अलग चीज़ है, और एट the end कहोगे कि ये क्या ही बता दिया मैंने, ठीक है। तो ये कन्फ्यूजन ना हो तुम्हें, इसलिए मैं सलाह दूंगा कि पीछे की सारी चीज़ें प्रैक्टिस कर लो और टाइम निकाल के देखना, क्योंकि ये वीडियो बहुत ही लंबी होने वाली है। सो, सबसे पहले मैं कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें जो कि मैंने पिछली वीडियोस में नहीं बताई है, मैंने मिस कर दिया, तुम्हें ऑलरेडी पता होंगी, बट फिर भी मैं क्लेरिफाई कर देता हूँ कि यहाँ पे कुछ फंक्शंस होते हैं php के अंदर। बेसिकली जैसे मैं अगर यहाँ पे न्यू फाइल बनाता हूँ, राइट, मैं यहाँ पे इंडेक्स डॉट पी एच पी इसको नाम दे देता हूँ, ठीक है। मैं इसको थोड़ा जूम कर लेता हूँ ताकि तुम्हें स्क्रीन पे सही से दिखे। अब यहाँ पे अगर मैं PHP start tag लिखता हूँ, जैसी बात है जो कि कोई भी php का कोड लिखने से पहले मुझे लिखना पड़ता है, तो मैं यहाँ पे लिखूंगा। तो मैंने ये नहीं बताया था कि यहाँ पे अगर मुझे कोई पेज क्रिएट, मतलब अगर मैंने यहाँ पे कोई दूसरा पेज बना रखा है ऑलरेडी, मान लो यहाँ बना रखा है super cool super dot P H P ऐसा कुछ, ठीक है, और यहाँ पे php कर देता हूँ। और यहाँ पे अगर मैंने कोई वेरिएबल बना रखा है डॉलर नेम, ठीक है, dollar name is equal to Monu ऐसा कुछ, और इस अगर मैं इस फाइल को अपने इस फाइल में ऐड करना चाहता हूँ तो कैसे करूँगा? तो यहाँ पे हमारे पास कुछ फंक्शंस हैं php में बाय डिफ़ॉल्ट। मैं अगेन कह रहा हूँ कि पता होगा तुम्हें, मुझे पता है, पर फिर भी मैं बता रहा हूँ। इंक्लूड, इंक्लूड के बाद यहाँ पे ब्रैकेट देना होता है और यहाँ पे उस पेज का नाम देना होता है एड्रेस के साथ। जैसे कि अभी ये तो मेरे बगल में ही पड़ा हुआ है, इंडेक्स के नीचे ही है सुपर डॉट पी एच पी, तो मैं डायरेक्ट यहाँ पे सुपर डॉट पी एच पी दे सकता हूँ। बट अगर ये किसी फोल्डर के अंदर होता, राइट, तो यहाँ पे फोल्डर नेम, ठीक है, स्लैश जो भी जहाँ पे एड्रेस है तुम्हारा वहाँ पे वो तुम्हें यहाँ पे देना है, ठीक है। अब मैं यहाँ पे अगर इसे सेव करूँ और इंडेक्स डॉट पी एच पी को यहाँ पे रिफ्रेश करूँ तो यहाँ पे ब्लैंक आ रहा है, पर मैं अब आ, क्या कहते हैं सुपर डॉट पी एच पी के अंदर का जो भी है फंक्शंस है, जितने वेरिएबल्स हैं सबको यहाँ पे एक्सेस कर सकता हूँ। तो अगर मैं यहाँ पे डॉलर नेम करूँ कुछ इस तरीके से और यहाँ पे रिफ्रेश करूँ तो देखोगे यहाँ पे मोनू लिखा आ रहा है, राइट। इसी तरीके से हम एच टी एम एल जो हमारी पूरी वेब पेज होती है वहाँ पे हेडर सेक्शन होता है, राइट, जहाँ पे ऊपर नेविगेशन बार हो, नीचे फुटर होता है जहाँ पे हमारी वेबसाइट के कॉपीराइट डिटेल्स होते हैं या कॉन्टैक्टर्स या फाल कुछ इंपॉर्टेंट लिंक्स होते हैं और बीच में हमारा कंटेंट होता है, उसी में साइड बार होता है, सर्च बार होता है, जो कि बहुत सारा पार्ट वेबसाइट का ऐसा होता है जो कि बहुत सारे पेजेस पे कॉमन होता है। तो अब हम हर कोई अगर हमें चेंज करना है और मान लो तुम्हारे वेबसाइट पे दस पेजेस हैं जो सेम चीज़ को यूज़ कर रहे हैं, तो तुम उन दसों पेज में जाके तो नहीं चेंज करोगे, राइट। तो इसलिए हम क्या करते हैं, ऐसे डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स में चीज़ों को डिवाइड कर लेते हैं और इंक्लूड फंक्शन का यूज़ करके एक जगह कोलाइड करते हैं। मुझे पता है कि मैं जो बोल रहा हूँ वो लोग नहीं समझ आ रहा होगा, बहुतों के बहुतों के समझ आ रहा होगा, तुम बहुत इंटेलिजेंट हो, बहुत बहुत लोग नहीं आ रहा होगा कि उन्होंने php पे उतना काम नहीं किया हुआ है, तो मैं उनके लिए बता देता हूँ, ठीक है। देखो यहाँ पे ज़रूरी नहीं तुम php का कोड लिखो, तुम यहाँ पे एचटीएमएल का कोड भी लिख सकते हो, सिर्फ एचटीएमएल। यहाँ पे मैंने कुछ नहीं लिखा, सिर्फ एचटीएमएल लिखा है, यहाँ पे देख सकते हो। लिख देते हैं मेन पेज, ठीक है, और यहाँ पे एच वन टैग लिख देते हैं, H one this is header, ठीक है, ऐसा कुछ। और इसी के नीचे एच टू लिख देते हैं और यहाँ पे लिख देते हैं दिस इज फुटर, और यहाँ पे भी एच टू कर दिया हमने, ठीक है। अब तुम देख सकते हो यहाँ पे दो, एक एच वन और एक एच टू है, बीच में यहाँ पे लिख देते हैं कंटेंट को, तो यहाँ पे एच टू लिख दे, एच थ्री लिख देते हैं, इसके अंदर लिख देते हैं I am content, ठीक है, एच थ्री, कुछ इस तरीके का हमने लिख दिया। अब क्योंकि H T M L case sensitive नहीं होता तो तुम ये एच थ्री और एच ये कैपिटल स्मॉल में लिख सकते हो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, बट मैं तो सलाह दूंगा कि स्मॉल में लिखो करो, ठीक है, अच्छी प्रैक्टिस होती है, बट तुम लिख सकते हो केस सेंसिटिव नहीं होता एच टी एम एल का जो एलिमेंट्स होते हैं, ठीक है। php होता है केस सेंसिटिव, तो php और एच टी एम एल में कंफ्यूज मत होना। अब देखो यहाँ पे एक ये प्रॉपर मान के चलो कि साइड है, राइट, यहाँ पे तुमने अपना हेडिंग बनाया होगा, ये कंटेंट होगा, ये तुम्हारा फुटर होगा। अब अगर ये हेडिंग और कंटेंट फुटर जो है वो तो हर पेज पे यूज़ हो रहा होगा लिटरली, राइट। तो अगर मान लो तुम्हें दस पंद्रह पेजेस हैं तो हर जगह अगर हेडर में कुछ चेंज करना है तो एक एक करके हर जगह जाके चेंज करना पड़ेगा। मान लो मुझे टाइटल चेंज करना है, यहाँ पे कोई और सी एक और फाइल ऐड करना है या हेडर में कुछ एक्स्ट्रा ऐड करना है, तो दस दसों के दसों पेजेस में ऐड करना पड़ेगा एक एक करके। तो इसका सोल्यूशन क्या होता है, तो हम पेजेस को डिवाइड करके रख लेते हैं। मैं यहाँ पे बना लेता हूँ हेडर डॉट पी एच पी, ठीक है, देन यहाँ पे हम बना लेंगे content dot P H P, then हम यहाँ पे बना लेंगे footer dot P H P, ठीक है। और मैं अपने यहाँ पे सुपर पे जाता हूँ और सुपर में जाने के बाद जो हेड का सेक्शन है, जितना मैं मान के चलूँ कि हेडर होगा जो कि ये है, इसको यहाँ से कट कर लेते हैं और हेडर के अंदर आते हैं और यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं, ठीक है, हो गया। वापस से आते हैं, अभी जो कंटेंट का सेक्शन है इसको हम यहाँ से कट कर लेते हैं, कंटेंट में जाते हैं और यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं, ठीक है, ये भी हो गया। अब ये फुटर का सेक्शन है तो इसको मैं यहाँ से कट कर लेता हूँ और फुटर में आता हूँ, ठीक है, और यहाँ पे सेट कर। तो इस तरीके से हमने एक अपनी वेबसाइट को डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स में सेपरेट कर लिया, ठीक है, देख सकते हो। हेडर है हमारे पास, कंटेंट और फुटर है, ये तीन पार्ट्स है, ये तीनों मिला के एक वेबसाइट को बनाती हैं। तो अब मैं अपने इंडेक्स डॉट पी एच पी में आऊँगा और यहाँ पे उन फाइलों को इंक्लूड कर लूँगा। मैं जैसे कि यहाँ पे ऐसा कर सकता हूँ, हेडर डॉट पी एच पी, मैं इसी चीज़ को कॉपी कर लूँगा और यहाँ पे content dot P H P और footer dot P H P लिख दूंगा। मैं यहाँ पे आऊँगा, रिफ्रेश करूँगा तो तुम देखोगे यहाँ पे पूरी वेबसाइट आ रही है। अगर तुम इसका सोर्स कोड देखोगे, व्यू पेज सोर्स, तो देखोगे यहाँ पे तुम्हें पूरी वेबसाइट ही मिलेगी, क्योंकि इसको उससे मतलब नहीं है कि तुमने टुकड़ों में रखा है कि नहीं, किस कैसे रखा है, क्योंकि जब इसने रिक्वेस्ट भेजी होगी सर्वर के पास तो इसको एक पूरी वेबसाइट ही मिली होगी जो कि नॉर्मली मिलती है। बट अब तुम्हारा काम आसान हो गया, अगर तुमने header dot P H P दस जगह यूज़ किया तो तुम्हें सिर्फ header dot P H P के अंदर जाकर चीज़ों को चेंज करना है और वो जहाँ जहाँ तुमने header dot P H P include कर रखा है वहाँ वहाँ चेंज कर देगा। तो ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ये ऑलरेडी बहुत लोगों को पता होगा, बट कुछ लोगों के लिए ये मैं बता रहा हूँ क्योंकि कुछ लोगों ने मुझसे पूछा था कि सर ये चीज़ है, थोड़ा बता दो, आखिर ये चीज़ रह गई है, मिस हो गया, तो मैंने कहा ठीक है बता देते हैं। ठीक है, तो अब देखो यहाँ पे ये फाइलें इंक्लूड कर ली, बट इंक्लूड करने का क्या यही एक ही फंक्शन है? नहीं, और भी फंक्शंस हैं। जैसे कि यहाँ पे अगर मैं आऊँ तो अगर मैं इसको कॉपी करके वापस से पेस्ट कर रहा हूँ, ठीक है, और मैं यहाँ पे आके अगर रिफ्रेश करता हूँ तो देखोगे हेडर अब दो बार दिख रहा है। अगर मैं इसका व्यू पेज सोर्स पे रिफ्रेश करूँगा तो देखोगे ये हेडर वाला सेक्शन अब दो बार दिख रहा है, क्योंकि इसको नहीं पता कि हेडर को एक ही बार करना है। तो हम इसको कैसे बताएंगे कि हेडर को एक ही बार इंक्लूड करना है? हम यहाँ पे इंक्लूड के आगे अंडरस्कोर लगा के लिखेंगे वंस एंड सेव कर देंगे। अब अब अगर हम इसको रिफ्रेश करेंगे तो देखोगे यहाँ पे अभी भी ये दो बार दिख रहा है, क्योंकि हमने यहाँ पे रिफ्रेश करते हैं, ठीक है, यहाँ पे अभी भी दो बार दिख रहा है क्योंकि इंक्लूड वंस ऊपर लिखा है, नीचे नहीं लिखा है, ठीक है। तो अगर मैं इसके नीचे भी इंक्लूड वंस लिख दूँ एंड यहाँ पे आके रिफ्रेश करूँ तो देखोगे अब मैंने दो बार लिखा बट एक ही बार दिख रहा है। अब मैं चाहूँ तो जितने बार इसको लिख सकता हूँ, कॉपी वी वी सेव कर दिया मैंने, ठीक है। देन मैं यहाँ पे रिफ्रेश कर देता हूँ तो देखोगे ये एक ही बार दिख रहा है। कितने बार भी मैंने यहाँ पे इसको इंक्लूड वंस कर दिया बट ये एक ही बार दिख रहा है। अगर तुम php का पुराना वर्जन यूज़ करो तो मैं भी तुम्हें एरर भी दे, आ, पर हम क्योंकि सेवन एट यूज़ कर रहा हूँ मेरे ख्याल से मैं, तो वहाँ पे ये एरर नहीं दे रहा, ठीक है, स्मार्ट हो गया बहुत ही। और यहाँ पे include once header dot P H P, तो ये एक ही बार इंक्लूड करेगा, भले तुम कितने बार, क्योंकि तुमने यहाँ पे बोल रखा है कि इंक्लूड वंस करना है इसे, ठीक है। तो ये चीज़ एक अच्छी है। सेम चीज़ यहाँ पे इंक्लूड जैसा है वैसी एक रिक्वायर करके है। रिक्वायर क्या है, तो जैसे कि अगर मैं इस इंक्लूड को मान लो जो header dot P H P है, राइट, मैं इसको यहाँ पे नाम इसका चेंज कर देता हूँ और header two dot P H P कर देता हूँ, ठीक है। और मैं यहाँ से इसको हटा देते हैं और हम यहाँ पे इंक्लूड करते हैं, ठीक है। आप तुम देख रहे होगे तो हेडर नाम से कोई फाइल नहीं है, header two dot P H P हो गया उस फाइल का नाम। अब अगर मैं इसको रिफ्रेश करूंगा तो देखो ये वार्निंग दे रहा है। वार्निंग और एरर्स में मैंने बहुत बार डिफरेंस बताया है। वार्निंग बेसिकली वार्निंग की तरह होता है, उससे तुम्हारी वेबसाइट वर्क करना रोक नहीं देती, पर अगर एरर आता है तो वेबसाइट रुक जाती है तुम्हारी, जहाँ जो भी एरर है उसके नीचे का कुछ भी नहीं चलेगा। बट देख सकते हो नीचे का I am content और दिस इज़ फुटर चल रहा है, बट ये वार्निंग दे रहा है, राइट, कि फेल टू ओपन स्ट्रीम फलाना ढिमला। तो अब इस चीज़ के लिए यहाँ पे इंक्लूड की जगह एक होता है रिक्वायर।
ठीक है, ये रिक्वायर और सेव कर दिया मैंने। अब अगर मैं रिफ्रेश करूँगा तो देखोगे नीचे की कोई चीज़ नहीं चल रही है, बोल रहा है कि भाई साहब हेडर डॉट पी एच पी है जो है वो रिक्वायर्ड है और हमें वो फाइल मिल नहीं रही है, तो कृपया करके उसे दीजिए, नहीं तो नीचे की चीज़ें नहीं चलने देंगे हम। सीधे सीधे मतलब मैं यही धमकी दे रहा है ठीक है। अब अगर मैं यहाँ पे हेडर टू डॉट पी एच पी पे आऊँ, ठीक है, और यहाँ पे वापस इसका नाम कर दूँ और मैं यहाँ पे रिफ्रेश करता देखोगे सब कुछ नॉर्मल हो गया। तो रिक्वायर का मतलब होता है हम इसको फोर्सली बोल रहे थे भाई साहब ये चाहिए ही चाहिए, ठीक है, ये ऑप्शनल चीज़ नहीं है, ये चाहिए ही चाहिए, नहीं तो पूरी साइड को रोक देंगे हम। अब यहीं पे जैसे इंक्लूड के आगे वंस लगा देते हैं, हम रिक्वायर के आगे भी वंस लगा सकते हैं कुछ इस तरीके से। एंड यहाँ पे रिफ्रेश करेंगे तो एक बार है, अगर मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ यहाँ से और नीचे पेस्ट करता हूँ तीन बार, देन रिफ्रेश करता हूँ तो सेम बात है कि ये एक ही बार पेस्ट करेगा, ठीक है। तो मेरे हिसाब से रिक्वायर वंस, इंक्लूड वंस, इन सब के बारे में तुम अच्छे से समझ गए होगे, राइट। हमारे पास एक और चीज़ होती है डबल डॉलर साइन। अब डबल डॉलर साइन क्या होता है तो बहुत लोगों को नहीं पता, पर double dollar sign variables of variables create करने के लिए होता है। बेसिकली अगर मान लो मैं यहाँ पे एक एरे बना देता हूँ, एरे, ठीक है, यहाँ पे डेटा, और इसके अंदर मैं दो चीज़ें रखता हूँ। सबसे पहले नेम रखता हूँ, ठीक है, देन इक्वल टू डालते हैं हम, इसके अंदर लिखते हैं मोनू, और यहाँ पे हम डालते हैं एज, और इसके अंदर हम रख देते हैं 99, ठीक है। मैं एक्चुअल में 99 का नहीं हूँ, मतलब बस, बस लिख रहा हूँ, ठीक है। तो ये एक एरे है। अब देखो मैं अगर फोर ईच लूप लगाऊंगा इसे, और फोर ईच लूप लगा के dollar data as dollar dollar D करूँगा फॉर एग्जांपल, और यहाँ पे अगर मैं प्रिंट करूँ, ठीक है, प्रिंट करूँ किसको, डॉलर डी को, तो तुम देखोगे कि डॉलर डी एक एरे है, राइट, डॉलर डी एक एरे है। अगर मैं यहाँ पे रिफ्रेश करूँ तब देखोगे मोनू 99 प्रिंट हो रहा है, क्योंकि पहले यहाँ पे ये मोनू प्रिंट हुआ होगा, देन यहाँ पे फिर 99 प्रिंट हुआ होगा, राइट। बट मैंने यहाँ पे सिर्फ डॉलर डी लिखा है, तुम सोच रहे हो ये पूरा एक बार में प्रिंट कर रहा है, नहीं, ये लूप चल रहा है एक्चुअली में, क्योंकि इसके अंदर दो एलिमेंट हैं तो ये लूप दो बार चला होगा, और यहाँ पे डिटेल ऐसे दिख रही है। अब ठीक है, यहाँ पे देखो, अब मैं ये चाहता हूँ मान लो कि ये जैसे नेम है, ये ऐसे एज है, ऐसी यहाँ पे और भी वैल्यूज़ होंगी, फॉर एग्जांपल कुछ इस तरीके से मान लो ईमेल हो गया, राइट, ईमेल हो गया, यहाँ पे तुम लिखोगे ऐसे W H O Monu, W H O Monugiri, ऐसे जी मेल डॉट कॉम, कुछ इस तरीके से। और तुम ये चाहते हो कि जितने भी एरे के एलिमेंट्स हैं सारे वेरिएबल्स में कन्वर्ट हो जाए, तो कैसे करोगे, राइट। अब तुम सोच रहे होगे ये कैसे करेंगे, अब ये तो तीन है तो तुम ऐसे नॉर्मली भी कर सकते हो, बट अगर मान लो सौ होते या पचास होते या ज़्यादा होते, मतलब सौ पचास तो कोई वेरिएबल क्रिएट नहीं करता, बट फिर भी ज़्यादा होते वेरिएबल, तो तुम कैसे क्रिएट करोगे। तो वहाँ पे हमारे पास यूज़ में आता है डबल डॉलर ऑपरेटर। अब ये क्या करता है, तो यहाँ पे डबल डॉलर अगर तुम लिखते हो, राइट, और यहाँ पे डी लिखते हो, अब यहाँ पे डी लिखोगे तो ये जो वेरिएबल है डी के अंदर क्या जा रहा है, ये वैल्यू जा रही है, ये की होता है और ये वैल्यू होता है। अगर तुम सिर्फ ये लिखते हो डॉलर डेटा एस डी तो तुम्हें सिर्फ वैल्यू मिलेगी, पर अगर तुम ऐसा लिखोगे Dollar data key is equal to dollar D तो की के अंदर तुम्हें ये की मिलेगी और डी के अंदर तुम्हें वैल्यू मिलेगी। ये चीज़ मैं बता चुका हूँ ऑलरेडी, हम जब लूप्स के बारे में पढ़ रहे थे, पर फिर भी मैं वापस से बता रहा हूँ। अब देखो यहाँ पे मुझे क्या करना है, तो यहाँ पे मुझे की लिखना है, ठीक है। की लिख के इसके अंदर डॉलर डी की वैल्यू लिख देनी है, इतना कर देना। तो अब ये डबल डॉलर ऑपरेटर क्या करेगा, की के अंदर जो वैल्यू है, जो कि नेम है, इसके नाम से एक वेरिएबल क्रिएट कर देगा, उसके अंदर इसकी वैल्यू स्टोर कर देगा। अब इसके फ़ायदे क्या है, तो नॉर्मली अगर तुम्हें डेटा के अंदर से मोनो निकालना हो तो तुम कैसे एक्सेस करते हैं, कुछ इस तरीके से dollar data square bracket name, कुछ इस तरीके से करते हैं, राइट। बट अब हम क्या कर सकते हैं, अब हम डायरेक्ट इको करके यहाँ पे डॉलर नेम लिख सकते हैं। अब तुम देखना ये वर्क करेगा। मैं अगर यहाँ पे रिफ्रेश करता हूँ तो तुम देखो डॉलर मोनू यहाँ पे हमें दिख रहा है, ठीक है। इसी तरीके से मैं यहाँ पे इको करवा सकता हूँ डॉलर एज, ठीक है, एंड डॉलर इको करवा सकते हैं हम डॉलर ईमेल। सेव करते हैं हम इस चीज़ को, देन यहाँ पे रिफ्रेश करते हैं तो तुम देखो यहाँ पे नेम, एज और ईमेल तीनों आ रहा है। तो देख सकते हो हमने डायनामिकली यहाँ पे वेरिएबल क्रिएट कर दिया नेम, एज, ईमेल का। हमने यहाँ पे एरे के कीज़ का यूज़ किया, राइट। तो ये कुछ इस तरीके से काम करता है। इसके बहुत जगहों पे यूज़ है, ठीक है, क्योंकि अभी जब तुम अगर किसी फ्रेमवर्क पे काम करोगे लारावल पे, और वहाँ पे व्यूज़ और मॉडल और व्यू कंट्रोलर का सिस्टम चलता है, तो तुम जब कंट्रोलर से व्यू में डेटा पास करोगे तो वो एरे के फॉर्म में करोगे, बट व्यू के अंदर तुम वेरिएबल्स के थ्रू वेरिएबल्स की तरह उन्हें यूज़ कर सकते हो। तो तुम्हें तुम्हारे दिमाग में चीज़ आएगी ज़रूर कि आखिर ये जो एरेज के अंदर के एलिमेंट्स हैं, डेटा है, ये वेरिएबल्स में कैसे कन्वर्ट हो जा रहे हैं, राइट। तो ये कुछ इसी तरीके से होते हैं। अब जिन लोगों को नहीं पता मैं किस बारे में बात करूँ तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आगे जाके जब तुम फ्रेमवर्क्स पढ़ोगे या सीखोगे तब तुम्हें ये चीज़ डाउट जरूर जाएगी, तब ये बात को तुम्हें याद करना है और समझना है कि ये चीज़ कैसे काम करती है। तो ये मुझे पता है मैं बेमतलब के टॉपिक्स को खींच रहा हूँ, बट ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें थी जो मैं बताना भूल गया था, तो इसलिए मैं बता रहा हूँ, ठीक है। अब हम आ जाते हैं इस वीडियो के मेन टॉपिक्स पे, जो कि है क्लासेस, ऑब्जेक्ट्स, ठीक है, इंस्टेंसेस के बारे में, तो कुल मिला के ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग के बारे में, ठीक है। तो बेसिकली ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग है क्या और हम इसको यूज़ क्यों करते हैं? तो ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग जो है वो कोड लिखने के एक तरीका है जो कि बेहतर है, ऑर्गेनाइज्ड है, ठीक है। प्रोसीडरल लैंग्वेज से अभी तक जैसे तुम कोई भी कोड कहीं भी लिख देते हो उसको हम प्रोसीडरल फ्लो बोलते हैं, मतलब कहीं भी लिख रहे हैं, कुछ भी लिख रहे हैं, कुछ भी ऑर्गेनाइज नहीं है उतने अच्छे तरीके से। पर उसमें एक क्या होता है कि सेम पैटर्न फॉलो करते हैं हम, तो अगर तुम्हारे बाद कोई प्रोग्रामर आता है तो अगर तुमने ऊप्स पे ही कोडिंग करेगी तो उसको पता होगा कि ये ऊप्स के अकॉर्डिंग है तो कोड कैसे बटा होगा, या ठीक है तुमने मॉड्यूल्स कैसे बनाए होंगे, टुकड़ों में कैसे बांटा होगा पूरे प्रोजेक्ट को, कौन सा इंस्टेंस क्या है, सब पता होगा उसे। क्योंकि ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग मोस्ट हर जगह सेम है, सभी चीज़ सब लोग सेम ही पढ़ते हैं। बट अगर तुम प्रोसीडरल तरीके से कर रहे हो तो सबका अपना अपना स्टाइल होता है, सब अपने अपने स्टाइल से कोड लिखते हैं, कोई फाइल कहीं कोई फाइल कहीं। बट जब तुम फ्रेमवर्क्स और कोऑर्डिनेटर या लारावल के बारे में पढ़ोगे या केक PHP पढ़ोगे तब उसमें ज़्यादातर चीज़ें क्लासेस के फॉर्म में ही मिलेंगी तुम्हें, तो इसलिए इसकी नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। मैं अगेन बोल रहा हूँ कि तुम्हें थोड़ा ऐसा लगेगा कि मैं क्यों बता रहा हूँ ये, ठीक है, इनका यूज़ कहाँ होगा प्रैक्टिकली, बट ऐसा तुम्हें सिर्फ इसलिए लग रहा है क्योंकि तुम्हें अभी इसकी ज़रूरत पड़ी नहीं है। ये मैथ्स की तरह है, स्कूल में हम अलजेब्रा पढ़ते हैं, ज्योमेट्री पढ़ते हैं, बहुत सारी चीज़ें पढ़ते हैं, ठीक है, ट्रिग्नोमेट्री और बहुत सारे डिफ्रेंशिएशन पढ़ते हैं, काफ़ी सारी चीज़ें पढ़ते हैं, बट हमें समझ नहीं आता कि इनका प्रैक्टिकल यूज़ कहाँ होगा। इसका मतलब ये नहीं होता कि उसका प्रैक्टिकल यूज़ होगा ही नहीं, हमें बस उसकी ज़रूरत नहीं पड़ी है। जब तुम सिविल इंजीनियरिंग करोगे या इंजीनियरिंग करोगे, मैकेनिकल इंजीनियरिंग करोगे, तब तुम्हें इन चीज़ों को इंपॉर्टेंस समझ में आएगी। उसी तरीके से ऊप्स भी है, जब तक तुम्हें ज़रूरत नहीं पड़ेगी तुम्हें ये यूजलेस लगेगा, ठीक है। तो हम स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले देखो यहाँ पे कॉन्सेप्ट्स आते हैं क्लासेस के, ऑब्जेक्ट्स के। अब क्लासेस क्या होते हैं, ठीक है। तो देखो मान के चलो कि आ, हमें स्टूडेंट से रिलेटेड बहुत सारी चीज़ें बनानी है, कुछ वेरिएबल्स हो गए, कुछ फंक्शंस हो गए, जैसे स्टूडेंट का नाम हो गया, राइट, स्टूडेंट की ईमेल आईडी हो गई, स्टूडेंट का एज हो गया, ठीक है, और स्टूडेंट की फ़ीस कैलकुलेट करनी है उसके लिए हमें कुछ बनाना है, फंक्शंस हो गए, ठीक है। तो ये बहुत सारी चीज़ें होगी जो स्टूडेंट से ही रिलेटेड है। तो तुम क्या करोगे, एक पेज पे ऐसे अलग अलग बना लोगे, पर हम चाहें तो उसका एक क्लास बना सकते हैं जिसके अंदर स्टूडेंट से रिलेटेड सारी चीज़ें होंगी, ठीक है। वो हम कैसे करेंगे, तो हम यहाँ पे जाएंगे, क्लास keyword लिखेंगे, क्लास keyword लिखेंगे, ध्यान से देखना, और क्लास keyword लिखने के बाद उस क्लास का नाम लिखेंगे। हमारे केस में मैं नाम दे रहा हूँ स्टूडेंट, ठीक है। इसके बाद हम करली ब्रेसेस लगाएंगे एंड एंटर दबा देंगे। अब ये करली ब्रेसेस के अंदर ये क्लास है और ये करली ब्रेसेस है, ठीक है। करली ब्रेसेस के अंदर हम क्लासेस बना रहे हैं। अब इसके अंदर हम वेरिएबल्स बना सकते हैं, फंक्शंस बना सकते हैं, जिनको हम स्टूडेंट क्लास का ऑब्जेक्ट बना के यूज़ कर सकते हैं। अब ऑब्जेक्ट क्या होता है थोड़ी देर में बताता हूँ। अब मान के चलो यहाँ पे मैं कुछ वेरिएबल बनाता हूँ, तो यहाँ पे वेरिएबल बनाने से पहले तुम्हें उसके आगे पब्लिक लिखना पड़ेगा। पब्लिक क्या होता है, ये पब्लिक क्यों लिख रहे हैं, तो पब्लिक एक्सेस मॉडिफायर है। पब्लिक के अलावा प्राइवेट और प्रोटेक्टेड दो और होते हैं, उनके बारे में हम पढ़ेंगे अभी आगे थोड़ी देर में ही, बट फिलहाल समझो पब्लिक निकलना पड़ेगा। पब्लिक लिखने का मतलब जो भी ये वेरिएबल है या जो भी ये फंक्शन है सभी के लिए अवेलेबल है। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ डॉलर नेम, ठीक है। अब तुम चाहो तो यहाँ पे पब्लिक लिख के दूसरा बना सकते हो, नहीं तो ऊपर ही कॉमा लगा के दूसरे वेरिएबल का नाम ले सकते हो। फॉर एग्जांपल यहाँ पे डॉलर नेम हो गया, यहाँ पे डॉलर एज दे दो, ठीक है, डॉलर ईमेल दे दो, डॉलर क्लास दे दो, ठीक है। इसी तरीके से ये चीज़ें होगी, मैं यहाँ पे इसको कर देता हूँ। अब ये कुछ वेरिएबल्स बना लिए मैंने स्टूडेंट के अंदर, ठीक है। अब यहाँ पे हम कुछ फंक्शंस भी बना लेते हैं। फंक्शन का भी सेम सीन है, तुम्हें पब्लिक लिखना पड़ेगा उसके आगे, देन तुम्हें फंक्शन keyword लिखना पड़ेगा, जैसे कि हम php में फंक्शन बना लिखते हैं। उसके बाद हमें फंक्शन का नाम लिखना पड़ेगा। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे लिख देता हूँ कि शो इन्फो, कुछ इस तरीके से, राइट। और यहाँ पे हम जो ऊपर यूज़र्स की जितनी भी चीज़ें हैं वो शो करवाएंगे, बट फिलहाल के मैं इसे ब्लैंक छोड़ रहा हूँ। बस इतना समझो कि हमने इसके अंदर चार वेरिएबल्स बनाए हैं और इसके अंदर एक फंक्शन बनाया है, ठीक है। यहाँ पे हम इको करवा देते हैं, एक्चुअली इको करवा देते हैं, और यहाँ पे हम बोल देंगे कि this this is info, okay, कुछ इस तरीके से। तो एक सिंपल सा क्लास बनाया मैंने जिसके अंदर वेरिएबल्स हैं और फंक्शंस हैं। वेरिएबल और फंक्शन बनाने का तरीका सेम है हमेशा की तरह, बस आगे तुम्हें पब्लिक लिखना होगा अगर तुम क्लास के अंदर बना रहे हो तो। अब इस क्लास को हम कैसे यूज़ कर सकते हैं बाहर, इसके अंदर जितनी भी चीज़ें हमने बनाई इसको यूज़ कैसे कर सकते हैं बाहर। तो देखो यहाँ पे हम इसे यूज़ कैसे करेंगे, तो यहाँ पे सबसे पहले हम डॉलर डॉलर, हम एक कुछ भी नाम दे सकते हैं, मैं यहाँ पे ओबीजे दे रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे हम एक ऑब्जेक्ट बनाएंगे। ऑब्जेक्ट कैसे बनाते हैं, तो ओबीजे लिखेंगे या किसी वेरिएबल का नाम लिखेंगे, इक्वल टू डालेंगे, देन न्यू keyword लिखेंगे, देन उस क्लास का नाम लिखेंगे। हमारे केस में स्टूडेंट है तो हम ऐसे कुछ लिखेंगे। अब क्या हुआ होगा कि इसके अंदर जितनी प्रॉपर्टीज़ हैं, जितने वेरिएबल्स हैं, फंक्शंस हैं, ये सारा क्लोन हो गया होगा एक तरीके से ऑब्जेक्ट में। ये सारी एक तरह के समझो, ये एक तरह का ब्लूप्रिंट है और ओबीजे एक बिल्डिंग है जो कि इस ब्लूप्रिंट पे बनी हुई है। तो इस ब्लूप्रिंट में जितनी चीज़ें हैं सारी ओबीजे के पास है। अब देखो, अब अगर मैं डॉलर ओबीजे में जाऊं, ठीक है, और इसकी वैल्यू यहाँ पे इस अंदर के किसी भी चीज़ को एक्सेस करना चाहूँ तो कैसे करूँगा, मैं यहाँ पे माइनस और लेस देन साइन, ये एरो एरो लगाऊंगा, यहाँ पे एरो बोलते हैं हमसे, ठीक है। एरो लगाने के बाद अंदर की किसी भी वैल्यू को मैं लिख सकता हूँ जो कि पब्लिक है। ध्यान रहे कि अगर अंदर की कोई भी चीज़ पब्लिक नहीं है, प्रोटेक्टेड या प्राइवेट है, या मतलब पब्लिक की जगह तुमने प्रोटेक्टेड या प्राइवेट लिखा है तो तुम अंदर की वैल्यू को एक्सेस नहीं कर सकते। बट जिन जिन फंक्शंस या वेरिएबल्स के आगे पब्लिक लिखा है उसको तुम ऐसे एरो लगा के एक्सेस कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे शो इन्फो को यूज़ कर रहा हूँ, तो मैं यहाँ पे शो इन्फो यहाँ पे कुछ इस तरीके से कॉल कर देता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे आते हैं, रिफ्रेश करते हैं तो देखोगे दिस इज़ इन्फो यहाँ पे लिखा आ रहा है, ठीक है। इसी तरीके से मैं ऊपर की वैल्यूज़ को भी एक्सेस कर सकता हूँ। अगर मैं चाहूँ तो यहाँ पे डॉलर ओ बी जे, ठीक है, यहाँ पे हम लिख सकते हैं नेम। अब यहाँ पे तुम्हें एक चीज़ ध्यान देना कि मैं यहाँ पे डॉलर साइन नहीं लिख रहा, ठीक है, मैं डायरेक्ट यहाँ पे नेम दे रहा हूँ। अगर मैं इसके अंदर लिखूँ मोनू एंड यहाँ पे सेव करूँ एंड यहाँ पे रिफ्रेश करूँ तो देखो अभी यहाँ पे कुछ नहीं हो रहा, बट मैं इसको अगर इको करवाऊँ कुछ इस तरीके से, इको डॉलर ओ बी जे नेम, ठीक है, देन यहाँ पे रिफ्रेश करूँ तो देखोगे यहाँ पे मोनू प्रिंट हो रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से मैं अंदर के वेरिएबल को एक्सेस कर सकता हूँ, उनका डेटा गेट कर सकता हूँ, उनको अंदर वैल्यू स्टोर कर सकता हूँ। बट अगेन मैं बता रहा हूँ, एरो फंक्शन का यूज़ करके तुम सिर्फ उन्हीं वेरिएबल्स का यूज़ कर सकते हो जिनको तुमने जिनको तुमने पब्लिक कर रखा है, ठीक है, प्राइवेट और प्रोटेक्टेड को यूज़ नहीं कर सकते, ठीक है। तो ये तो सिंपल सी एक डेफिनेशन है, मैं अभी और डिटेल में बताऊंगा इस चीज़ को, बट इतना समझो हम ऐसे क्लास क्रिएट करते हैं, इस तरीके से ऑब्जेक्ट क्रिएट करते हैं, इस तरीके से ऑब्जेक्ट की प्रॉपर्टीज़ को एक्सेस करते हैं। अब यहाँ पे जरूरी नहीं है तुम एक ही ऑब्जेक्ट बनाओ, तुम यहाँ पे एक से ज़्यादा ऑब्जेक्ट्स बना सकते हो। ऑब्जेक्ट टू, ठीक है, same is equal to new और स्टूडेंट। और अब इसके अंदर ये दो ऑब्जेक्ट्स हैं जो कि इसके मैप पे बने हुए हैं, पर ये दोनों अलग अलग हैं, इसकी सारी प्रॉपर्टीज इसके अंदर भी क्लोन हो गई हैं। दो अलग अलग ऑब्जेक्ट्स हैं जो कि सेम फंक्शनैलिटी, सेम वेरिएबल्स को यूज़ कर रही हैं, बट ये अलग अलग हैं। इसके अंदर कोई वैल्यू चेंज करोगे तो ये ऑब्जेक्ट टू में चेंज नहीं होगा, ठीक है। तो ये चीज़ समझना ज़रूरी है तुम्हारे लिए। अब हम इसके बाद बात कर लेते हैं, ये तो हो गया ऑब्जेक्ट्स और क्लासेस का। अब एक्सेस मॉडिफायर्स क्या होते हैं, ठीक है। तो देखो यहाँ पे आ, मैं एक काम करता हूँ, इसको यहाँ से हम मिनिमाइज़ कर लेते हैं, यहाँ से मतलब हटा देते हैं, ठीक है, एक्चुअली इसको रहने देते हैं, और यहाँ पे ऊपर की तरफ आता हूँ, मैं यहाँ पे सेव कर रहा हूँ, ठीक है।
सेव किया हमने और यहाँ पे रिफ्रेश कर रहे हैं तो देखो यहाँ पे मोनू दिखा रहा है, क्यों? क्योंकि ये पब्लिक है और मैं इसको ऐसे डायरेक्ट एक्सेस कर सकता हूँ, ठीक है। बट मैं अगर पब्लिक की जगह इन सभी वेरिएबल्स को क्या कर दूँ, प्रोटेक्टेड कर दूँ, प्रोटेक्टेड या प्राइवेट कर दूँ, अभी प्रोटेक्टेड को रहने देते हैं, प्राइवेट कर दूँ मान लो, ठीक है। ऐसे मैंने प्राइवेट कर दिया यहाँ पे। देन मैं यहाँ पे अगर रिफ्रेश करूँ तो देखोगे uncaught error can not access private property student name, ठीक है। जाहिर सी बात है यही कह रहा है कि भाई साहब जो तुम डॉलर नेम को एक्सेस कर रहे हो ना, यहाँ पे ट्वेल्व पे ये एरर दे देगा कि तुम इसको ऐसे डायरेक्ट वैल्यू सेट नहीं कर सकते, ये एक प्राइवेट प्रॉपर्टी है, ठीक है, तुम ऐसे डायरेक्ट एक्सेस नहीं कर सकते हो, ठीक है। तो ये हो गया प्राइवेट। अब प्राइवेट जितने भी प्राइवेट वेरिएबल्स होते हैं सिर्फ जिस फंक्शन जिस क्लास के अंदर डिफाइंड है, जैसे कि ये क्लास है, ये कर्ली ब्रेसेस स्टार्ट, ये कर्ली ब्रेसेस एंड, तो इस क्लास के अंदर ही सिर्फ कहीं भी यूज़ हो सकता है। जैसे इस फंक्शन के अंदर यूज़ हो सकता है, ठीक है, कोई और फंक्शन तुमने बनाया उसके अंदर यूज़ हो सकता है, बट सिर्फ इस क्लास के अंदर ही यूज़ होगा, ये प्राइवेट होता है। जो पब्लिक होता है वो तुम अंदर भी कहीं भी यूज़ कर सकते हो, बाहर भी कहीं भी यूज़ कर सकते हो, ठीक है, ये डिफरेंस है। तो प्रोटेक्टेड क्या है फिर? तो प्रोटेक्टेड देखो यहाँ पे हमारे पास एक कॉन्सेप्ट आता है एक्सटेंड का। तुम जैसे कि ये क्लास है, राइट, अगर तुमने इनहेरिटेंस के बारे में समझा है तो समझो ऐसे कि ये पिताश्री हैं, इनके बच्चे होंगे जो इनके इस सारी चीज़ों को इनहेरिट कर सकते हैं। तो जो प्राइवेट क्लासेस होते हैं वो बच्चों को नहीं मिलती हैं। जैसे अगर मैं स्टूडेंट क्लास को इनहेरिट करके, हम जब इनहेरिटेंस पढ़ेंगे तब ज़्यादा डिटेल में पढ़ेंगे, बट फिलहाल के लिए मैं इतना बता रहा हूँ तुम्हें कि देखो मान लो कि मैं एक क्लास बनाता हूँ, ठीक है, चाइल्ड, और इसको हम इनहेरिट करेंगे। इनहेरिट करने के लिए हम यहाँ पे एक्सटेंड, extends keyword use करते हैं। extends लिखने के बाद हम उस क्लास का वेरिएबल, उस क्लास का नाम लिखेंगे जिसको हम इनहेरिट कर रहे हैं, ठीक है। तब क्या हुआ होगा, इस क्लास की इस क्लास की जितनी भी प्राइवेट प्रॉपर्टीज़ हैं वो यहाँ पे नहीं आई होगी, बट जितनी भी पब्लिक और प्रोटेक्टेड हैं वो सारी यहाँ पे आ गई होंगी, ठीक है। तब तुम कहोगे फिर पब्लिक और प्रोटेक्टेड में डिफरेंस क्या हुआ? तो प्रोटेक्टेड को तुम बाहर एक्सेस नहीं कर सकते ना, ये डिफरेंस है। अब समझ में आ रहा है? जो प्राइवेट क्लासेस, प्राइवेट ऑब्जेक्ट्स होते हैं, प्राइवेट मेंबर्स होते हैं किसी भी क्लास के, उनको सिर्फ तुम उसी क्लास में यूज़ कर सकते हो जिस क्लास में उन्हें तुमने क्रिएट किया है। बट जो प्रोटेक्टेड और पब्लिक होते हैं उनको तुम एक्सटेंड किए हुए क्लास यानी चाइल्ड क्लास में भी यूज़ कर सकते हो यहाँ पे, ठीक है। जैसे कि ये जो पब्लिक फंक्शन शो इन्फो है इसको मैं यहाँ यूज़ कर सकता हूँ, पर dollar name age email class को मैं अंदर यहाँ पे यूज़ नहीं कर सकता, ठीक है। और पब्लिक जो होता है उसको मैं यहाँ तो यूज़ कर ही सकता हूँ और बाहर भी यूज़ कर सकता हूँ कुछ इस तरीके से, पर अगर प्रोटेक्टेड या प्राइवेट है तो मैं ऐसे यूज़ नहीं कर सकता, समझ रहा हूँ। लिमिट्स हैं, प्राइवेट की लिमिट होती है कि जिस क्लास में है, मतलब अपने घर के अंदर ही कहीं भी यूज़ हो सकता है। प्रोटेक्टेड क्या है कि अपने घर में तो यूज़ हो ही सकता है, प्लस उस घर से जुड़े हुए जितने घर हैं, जितनों में एक्सटेंड किया हुआ है वहाँ पे यूज़ हो सकता है, ठीक है, बट वो बाहर यूज़ नहीं होता। पर पब्लिक है जो हर जगह यूज़ होता है, अपने क्लास में भी, एक्सटेंडेड क्लास में भी और बाहर भी। तो ये पब्लिक, प्रोटेक्टेड और प्राइवेट के बीच में डिफरेंस है। तुम अगर यहाँ पे अलग अलग प्राइवेट और प्रोटेक्टेड लगा के देखना चाहो तो देख सकते हो, ठीक है। तुम्हें सिंपली यहाँ पे क्या करना है, प्राइवेट की जगह यहाँ पे प्रोटेक्टेड लिख देना है, ठीक है, और कुछ नहीं करना है। ये तीन हमारे पास पब्लिक, प्रोटेक्टेड और प्राइवेट होते हैं। तुम देख सकते हो इसका क्या इफेक्ट पड़ता है क्लास पे, ठीक है। तो ये चीज़ें होगी, ये होते हैं हमारे एक्सेस मॉडिफायर जो कि हमारे पास तीन है, ठीक है। अब हमने extends के बारे में पढ़ ले, पढ़ा है तो हम ज़रा extends के बारे में डिटेल में पढ़ लेते हैं और साथ ही हम कंस्ट्रक्टर के बारे में भी पढ़ लेते हैं। अब देखो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, सब चीज़ों को हटा देता हूँ और यहाँ पे हम एक क्लास बनाते हैं, क्लास जहाँ पे मैं आ, नाम देता हूँ यूज़र क्लास का, ठीक है। अब इसके अंदर मैं कुछ वेरिएबल्स बना रहा हूँ जो कि प्रोटेक्टेड होंगे, प्रोटेक्टेड, एक्चुअली डॉलर साइन नहीं लगाना था मुझे, प्रोटेक्टेड। अब प्रोटेक्टेड के बाद मुझे उन वेरिएबल्स के नाम लिखने हैं जिनको मैं यहाँ पे क्रिएट करना चाहता हूँ, ठीक है। मैं यहाँ पे चाहता हूँ, मुझे चाहिए नेम, ठीक है, ईमेल एंड पासवर्ड, ठीक है, पासवर्ड। इतना चीज़ सभी में कॉमन होगा, ठीक है। मैं ये मान के चल रहा हूँ, और भी चीज़ें हो सकती हैं बट मैं ये मान के चल रहा हूँ कि सिर्फ इतनी चीज़ें सभी में कॉमन होंगी। तो यहाँ पे हमारे पास डॉलर नेम, ईमेल और पासवर्ड है, राइट। अब देखो ये प्रोटेक्टेड प्रॉपर्टीज़ हैं तो ये एक्सटेंड हो सकती हैं बट बाहर ऐसे डायरेक्ट यूज़ नहीं की जा सकती। फॉर एग्जांपल अगर मैं यहाँ पे डॉलर स्टूडेंट बनाऊँ कुछ इस तरीके से, और यहाँ पे या स्टूडेंट वन बनाऊँ और यहाँ पे न्यू यूज़र कुछ इस तरीके से लिखूँ, ठीक है। और यहाँ पे अगर मैं एक्सेस करूँ एक प्रोटेक्टेड प्रॉपर्टी को जो कि है डॉलर नेम, अब तुमने ये देखा होगा कि जब हम अंदर वेरिएबल डिफाइन करते हैं तो डॉलर यूज़ करते हैं, बट जब हम उसको एक्सेस कर रहे हैं तो हम डॉलर साइन नहीं लगा रहे हैं, ये चीज़ ध्यान रखना, ठीक है। अब यहाँ पे हम इसको इको करवा के देखते हैं ये क्या एरर देता है हमें। सेव करते हैं, हम यहाँ पे आके रिफ्रेश करते हैं तो देखो क्या बोल रहा है, can not access protected property user dollar name. जाहिर सी बात है, क्या है कि भाई साहब ये प्रोटेक्टेड प्रॉपर्टी है, इसको तुम ऐसे डायरेक्ट यूज़ नहीं कर सकते हो, तुम सिर्फ पब्लिक को यूज़ कर सकते हो, बाहर ऐसे डायरेक्ट। प्रोटेक्टेड इनहेरिटेड क्लास में यूज़ हो सकती है, खुद की क्लास में यूज़ हो सकती है, पर बाहर नहीं यूज़ हो सकती, ठीक है, क्योंकि ये प्रोटेक्टेड है, नाम से ही पता लग रहा है। अब यहाँ पे ये प्रोटेक्टेड प्रॉपर्टी है, ठीक है, तो अब हम इनकी वैल्यू कैसे सेट करेंगे, ठीक है। अगर ये प्रोटेक्टेड है तो तुम ये कर सकते हो कि तुम एक फंक्शन बना दो, ठीक है, कुछ इस तरीके का पब्लिक, अब फंक्शन भी पब्लिक होना चाहिए, नहीं तो तुम उसको बाहर यूज़ नहीं कर पाओगे, याद रखना। पब्लिक फंक्शन, ठीक है, पब्लिक फंक्शन। अब यहाँ पे सेट डिटेल, कुछ इस तरीके का फंक्शन बना सकते हो, सेट डिटेल, और यहाँ पे सेट डिटेल करके ऐसे कर सकते हो, यहाँ पे वेरिएबल्स ले सकते हो, डॉलर नेम, ठीक है, डॉलर नेम, डॉलर ईमेल, ठीक है, मैं ऐसा करता हूँ, डॉलर यू यू नेम, ताकि तुम कंफ्यूज ना हो। वैसे उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा अगर तुम सेम वेरिएबल का नाम रखते हो तो भी, पर फिर भी मैं अलग रख रहा हूँ ताकि तुम, तुम लोग कंफ्यूज ना हो, ठीक है। यहाँ पे dollar U email then dollar U password, ठीक है। ऐसे हम कर सकते हैं। अब क्योंकि हम प्रोटेक्टेड को सेम क्लास के अंदर यूज़ कर सकते हैं और ये पब्लिक फंक्शन है, राइट, तो मैं इसके अंदर क्या करूँगा, मैं इनकी वैल्यू सेट करूँगा। अब तो मैं ऐसा नहीं कर सकते कि डॉलर नेम यहाँ से लिया और यहाँ से नेम लेने के बाद क्या कहते हैं डॉलर यू नेम कर दिया, वैल्यू एक्सचेंज हो जाएगी, ऐसा नहीं होता। अगर तुम किसी क्लास के अंदर, ठीक है, कि उसके किसी क्लास के अंदर किसी फंक्शन में उसी क्लास का वेरिएबल यूज़ करना चाहते हो तो तुम दिस keyword का यूज़ करोगे यहाँ पे कुछ इस तरीके से, ठीक है, दिस keyword का यूज़ करोगे। हम इसको ये बोल रहे हैं कि दिस मतलब इस क्लास का जो नेम है, अब यहाँ पे देखो तो नेम के आगे हमने यहाँ पे वेरिएबल नहीं लगाया, जैसे हम बाहर एरो फंक्शन का यूज़ कर रहे थे वैसे अंदर कर रहे हैं, बट हम यहाँ पे क्लास या ऑब्जेक्ट की जगह हम क्या लिख रहे हैं, दिस। दिस का मतलब ये जो क्लास है, ठीक है, तो दिस नेम की वैल्यू यू नेम के हो जाए। यू नेम कौन सी वैल्यू जो हम यहाँ पे फंक्शन में अभी पास करेंगे। इस तरीके से मैं कॉपी करके यहाँ पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है, और यहाँ पे हम नेम की जगह अब दे देंगे ईमेल, ठीक है, यहाँ पे भी सेम नेम की जगह हम दे देंगे ईमेल, और यहाँ पे फिर हम दे देंगे पासवर्ड, और यहाँ पे भी हम दे देंगे पासवर्ड, ठीक है। तो ये देख सकते हो ये हमारे पास यू पास यूज़र पासवर्ड यहाँ पे बन चुका है, डॉलर नेम ईमेल पासवर्ड, ठीक है। अब ये जो नेम ईमेल पासवर्ड हम ये कह रहे हैं कि जो भी हम यहाँ पे पास कर रहे हैं, ये जो क्लास है या ये जो ऑब्जेक्ट है, अब जैसी बात है ये क्लास कुछ नहीं है जब तक तुम इसका कोई ऐसे ऑब्जेक्ट नहीं बना देते, ये क्लास ऐसी पड़ा रहेगा, इसका कोई काम नहीं, ना ही ये कुछ काम करेगा, यूजलेस है जब तक तुम इसका ऑब्जेक्ट नहीं बना देते। पर यहाँ पे मैंने इसका एक ऑब्जेक्ट ऑलरेडी बना रखा है, तो इसका एक इंस्टेंस अवेलेबल है जिसको हम यूज़ कर सकते हैं और यूज़ करके अंदर की वैल्यूज़ को मॉडिफाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे स्टूडेंट नेम है, राइट, तो मैं स्टूडेंट नेम को अब यहाँ पे यूज़ नहीं कर सकता, ठीक है। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, मैं यहाँ पे सेट डिटेल, सेट डिटेल फंक्शन को यूज़ कर सकता हूँ। अब क्यों यूज़ कर सकता हूँ, क्योंकि सेट डिटेल जो है वो पब्लिक है, यहाँ पे देख सकते हो पब्लिक प्रॉपर्टी है इस क्लास की, तो मैं इसको बाहर ऐसे एरो फंक्शन के लगा के यूज़ कर सकता हूँ ऑब्जेक्ट्स के थ्रू, ठीक है। ये ऑब्जेक्ट बनाना ज़रूरी है अगर तुम अंदर की कोई भी प्रॉपर्टी यूज़ करना चाहते हो। बहुत लोग इसमें कंफ्यूज हो रहे होंगे कि अगर मैं यहाँ पे सेट डिटेल लिख रहा हूँ और यहाँ पे कोई वैल्यू चेंज कर रहा हूँ तो ये क्या हो रहा होगा, इसके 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 अंदर वैल्यू चेंज हो जा रही होगी। नहीं, ऐसा नहीं होगा। मैंने बताया था कि ये एक ब्लूप्रिंट जैसा है, ठीक है। तो ये ब्लूप्रिंट का इस्तेमाल करके स्टूडेंट वन बना है, तो जितनी भी चीज़ें हैं इसके अंदर ये सारी प्रॉपर्टी स्टूडेंट वन के अंदर आ गई हैं अब। क्योंकि अगर मैं अगर तुम्हें यहाँ पे दिखाऊं प्रिंट आर करके डॉलर स्टूडेंट वन को, ठीक है, मैं इसको कमेंट कर देता हूँ और मैं यहाँ पे आके अगर रिफ्रेश करूँ तो तुम देखोगे यूज़र ऑब्जेक्ट यहाँ पे लिखा आ रहा है, राइट। ये बत, ये बता रहा है कि जो स्टूडेंट वन है ये एक यूज़र का ऑब्जेक्ट है जिसके अंदर नेम है जो कि प्रोटेक्टेड है, ईमेल है जो कि प्रोटेक्टेड है, पासवर्ड है जो कि प्रोटेक्टेड है, और हम प्रिंट अंडरस्कोर आर से यहाँ पे इसके फंक्शंस को नहीं देख सकते, बस यही एक दिक्कत है। हम वेरिएबल्स को देख सकते हैं पर फंक्शन को नहीं देख सकते, ठीक है। तो ये चीज़ हमने यहाँ पे समझी। तो देख सकते हो इसके अंदर का जितना भी चीज़ है ये प्रिंट है, जितना भी ये कैरेक्टरिस्टिक्स हैं इसके सारे स्टूडेंट वन ऑब्जेक्ट के अंदर हैं। तो यहाँ पे मैं सेट डिटेल को कॉल कर रहा हूँ। अब इसके अंदर मुझे यूनेम, ईमेल और पासवर्ड देना है, तो मैं यहाँ पे दे देता हूँ, यहाँ पे दे देता हूँ मोनू, ठीक है। देन मैं यहाँ पे देता हूँ email W H O at the rate Gmail dot com. Then मैं यहाँ पे देता हूँ पासवर्ड जो कि one two three four five six, ठीक है। तुम चाहो तो उनके लिए सेपरेट बना सकते हो क्योंकि ज़्यादातर लोग सेपरेट बनाते हैं। यहाँ पे set name, set email, set password ऐसे करके अलग अलग फंक्शन बना सकते हो जिनका यूज़ करके तुम, बट मैं यहाँ पे सेट अंडरस्कोर डिटेल दे रहा हूँ, इसे मोनू हूँ मोनोगिरी one two three four five six ऐसे दे रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पे ये सारी क्या होगी, तो इसका जो इंस्टेंस बना स्टूडेंट वन के अंदर सारी डिटेल सेट हो चुकी है, ठीक है। अब मैं इसको एक्सेस करना चाहता हूँ तो यहाँ पे एक्सेस करने के लिए कुछ नहीं है, तो मैं यहाँ पे एक्सेस करने के लिए भी फंक्शन बना लेता हूँ, पब्लिक फंक्शन शो यूज़र, या ऐसे बना लेता हूँ शो यूज़र, ठीक है। और इसके अंदर हम क्या करेंगे, इको करेंगे कुछ इस तरीके से, स्टूडेंट नेम, अगेन मैंने जैसे कहा था हम अगर सेम क्लास के अंदर, अब क्योंकि इसके अंदर इसके थ्रू हम वैल्यू स्टोर करवा चुके हैं इसमें, तो हम यहाँ पे डॉलर नेम ऐसे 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 लिख सकते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे क्या आएगा, तो इसके अंदर जो वैल्यू है यहाँ पे प्रिंट हो जाएगा, ठीक है। अब डबल कोटेशन लिखा है इसलिए मैं ऐसे डायरेक्ट अंदर लिख सकता हूँ। अगर तुम सिंगल कोटेशन लिखोगे तो तुम्हें कंकेटेनेशन ऑपरेटर जो कि ऐसे डॉट लगा के आगे लिखना होता है उसका इस्तेमाल करना पड़ेगा। तो यहाँ पे मैंने इतना लिख दिया, ठीक है। मैं लाइन ब्रेक लिख देता हूँ यहाँ पे, देन मैं इसे कॉपी करता हूँ, पेस्ट पेस्ट कर लेता हूँ और यहाँ पे स्टूडेंट नेम की जगह लिख लेते हैं स्टूडेंट ईमेल, देन यहाँ पे लिख लेते हैं स्टूडेंट पासवर्ड, और यहाँ पे दिस नेम की जगह यहाँ पे लिख लेते हैं ईमेल, और यहाँ पे नेम की जगह लिख लेते हैं पासवर्ड, यहाँ पे सेव करते हैं। अब देखो यहाँ पे हमने शो यूज़र नाम का एक फंक्शन बना लिया, ठीक है। मैं यहाँ पे सेव करूँगा और यहाँ पे देखोगे तो कोई भी एरर नहीं आ रहा है, ठीक है, सब ठीक है। तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, अब मैंने स्टूडेंट वन की डिटेलें सेट कर लिया, अब स्टूडेंट वन को मैं शो करवा दूंगा, शो यूज़र कुछ इस तरीके से, और यहाँ पे सेव कर दूंगा। मैं इस चीज़ को रिफ्रेश करूँगा तो यहाँ पे देखोगे स्टूडेंट नेम लिखा आ रहा है, ओके ये स्लैश एन वर्क नहीं कर रहा है, कोई नहीं, हम एच टी एम एल use कर लेंगे, बी आर कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। देख सकते हो यहाँ पे स्टूडेंट नेम, ठीक है, who at the resume student password यहाँ पे नज़र आ रहा है। तुम देख सकते हो यहाँ पे सक्सेसफुली हमने यहाँ पे चीज़ें को कर लिया, वैल्यू को सेट कर लिया है वेरिएबल्स के अंदर, ठीक है। बट तुम बोलोगे कि ऐसा कुछ नहीं हो सकता कि जैसे हम यहाँ पे इंस्टेंस बना रहे हैं तभी हम कुछ इसको वैल्यूज़ दे दें और ये सारी वैल्यूज़ तभी सेट हो जाए, ठीक है। सेट डिटेल फंक्शन नहीं बनाना पड़ेगा उस समय, तो बिल्कुल ऐसा हो सकता है। तो हम यहाँ पे जब क्लासेस के बारे में बात करते हैं तो जैसे ही हम क्लास का कोई ऑब्जेक्ट बनाते हैं और हम चाहते हैं कि जैसी क्लास का ऑब्जेक्ट बने, यानी जैसे हम ऐसे ये ये ऑब्जेक्ट बना रहे हैं, तो जैसे हम किसी क्लास का ऑब्जेक्ट बनाएं कोई, तो क्या हो, वैल्यूज़ कुछ डिफाइन हो जाए या कुछ चीज़ें हैं जो हम परफॉर्म करना चाहते हैं, कुछ एक्शन हैं जो हम परफॉर्म करना चाहते हैं, तो हम करवा सकते हैं कंस्ट्रक्टर्स के थ्रू। कंस्ट्रक्टर क्या है? तो कंस्ट्रक्टर क्लास के ऑब्जेक्ट बनते ही चल जाता है, ठीक है, बिना किसी चीज़ को कॉल किए। तो कंस्ट्रक्टर को कैसे हम बनाते हैं? तो सेम जैसे हम फंक्शन को बनाते हैं, हम यहाँ पे लिखेंगे पब्लिक और यहाँ पे लिखेंगे फंक्शन, ठीक है। कंस्ट्रक्टर का बस ये है कि एक नाम होता है जो तुम्हें देना होता है, डबल अंडरस्कोर, उसके बाद कंस्ट्रक्ट, ठीक है, ये हो गया, ठीक है, ये बन गया कंस्ट्रक्टर। अब जैसे हमारा ऑब्जेक्ट क्रिएट होगा ये चल जाएगा। अगर मैं यहाँ पे इको लिख दूँ ऑब्जेक्ट इज क्रिएटेड, कुछ ऐसा, मैं इसको सेव कर देता हूँ। तो देखोगे मैं अगर इसको शो यूज़र नहीं करवा रहा हूँ, ठीक है, मैं यहाँ पे अगर आकर रिफ्रेश करूँ तो देखो ऑब्जेक्ट इज क्रिएटेड लिखा गया। क्यों? क्योंकि जैसे ही इसका ऑब्जेक्ट बना होगा तैसे ही ये चल गया होगा और यहाँ पे इको हो गया होगा ऑब्जेक्ट इज क्रिएटेड। तो मैं इसका इस्तेमाल कर सकता हूँ। अब इसका इस्तेमाल कैसे करेंगे हम? तो देखो जो सेट डिटेल के अंदर जितनी चीज़ें मैं यहाँ पे पास कर रहा हूँ ना, मैं इसको यहाँ से क्या करूँगा, कट कर लेता हूँ और इसको यहाँ पे लाके पेस्ट कर देता हूँ। और इसके अंदर जितनी भी चीज़ें लिखी हैं इसको भी यहाँ से कट कर देते हैं और यहाँ पे लाके पेस्ट कर देते हैं, ठीक है। अब इससे फ़ायदा क्या हुआ होगा कि हमें इसको कॉल करने की ऐसे ज़रूरत नहीं पड़ती है, ठीक है। पर ये वैल्यू हम कहाँ पास करेंगे? तो वैल्यू जब हम ये ऑब्जेक्ट बना रहे हैं ना इस क्लास का, तभी हम पास कर देंगे। हम क्लास नेम के आगे ब्रैकेट लगाएंगे, स्क्वायर ब्रैकेट, सर्कल ब्रैकेट। अब इसके अंदर हमें क्या होगा, इसके अंदर हमें वो वैल्यूज़ लिखनी है, जैसे कि जो हमने यहाँ पे लिखी है वो हमें क्लास बनाते वक्त लिखनी पड़ेगी यहाँ पे, कुछ इस तरीके से, ठीक है। अब मैं इसको हटा सकता हूँ, ठीक है। और यहाँ पे अगर मैं अब शो यूज़र करूँ तो देखोगे रिजल्ट जो है वो यहाँ पे सेम है जो कि हमें पहले मिल रहा था, बट अब हमें एक क्लास कम यूज़ करना पड़ रहा है, ठीक है। तो ये चीज़ें होंगी कुछ इस तरीके से, ठीक है। तो आई होप तुम ये चीज़ को समझ पाओगे। अगर तुम ये चाहते हो कि ये भी ना हो, मतलब, तो तुम इसको भी उठा के इसके नीचे लिख सकते हो, ठीक है। तो ये शो यूज़र भी बच जाएगा। पर ये एक फिर फ़ायदा क्या है ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड पे काम करने का? तो देखो यहाँ पे ये कॉन्सेप्ट ये है कि यहाँ पे एक कंस्ट्रक्टर है, वैसे ही एक यहाँ पे डिस्ट्रक्टर होता है, मतलब डिस्ट्रक्ट कीवर्ड लिखना होता है। अगर तुम वैसे मोस्टली तुम डिस्ट्रक्टर का यूज़ कर नहीं रहोगे, बट बहुत केसेस में क्या पता तुम्हें ज़रूरत पड़ जाए, इसलिए मैं बता देता हूँ। फंक्शन डिस्ट्रक्ट, जैसे हम कंस्ट्रक्ट लिखते हैं वैसे ही डिस्ट्रक्ट, डिस्ट्रक्ट, ठीक है, डिस्ट्रक्ट लिखते हैं। अब इसके अंदर जो चीज़ है I am dist, save करते हैं हम इसको, रिफ्रेश करते हैं तो देखा होगा तुमने ये सबसे लास्ट में प्रिंट हो रहा है, ठीक है। ऐसा क्यों? तो जैसे ही तुमने कंस्ट्रक्टर बना दिया, ठीक है, तो क्लासेस चल गया, ऑब्जेक्ट चल गया, इंस्टेंस का काम खत्म, डिस्ट्रॉय हो गया, तो ये I am the destroy चल गया। वैसे इसका यूज़ उतना नहीं है, बट मैं फिर भी बता रहा हूँ कि जैसे कंस्ट्रक्ट होता है वैसे एक डिस्ट्रक्ट भी होता है, ठीक है। ठीक है, मैं यहाँ पे इसको सेव कर देता हूँ। अब तुमने यहाँ पे देखा कि हम यहाँ पे कंस्ट्रक्टर यूज़ कर रहे हैं, हम यहाँ पे फंक्शन यूज़ कर रहे हैं, हम यहाँ पे वेरिएबल्स यूज़ कर रहे हैं, ठीक है, बट ये अभी सिर्फ यूज़र के लिए है, ठीक है। मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, यहाँ पे स्टूडेंट हटा देता हूँ और यहाँ पे नेम लिखते हैं सिर्फ, ईमेल को भी हटा देते हैं, यहाँ पे ईमेल लिखते हैं और पासवर्ड को भी हटा देते हैं, यहाँ पे पासवर्ड लिखते हैं, ठीक है। तो ये कुछ चीज़ हो गई। अभी एक क्लास है जो कि हमें तीन चीज़ें ले रहा है और यहाँ पे कंस्ट्रक्टर है एक, यहाँ पे शो यूज़र है जिसको हम इस तरीके से क्रिएट कर सकते हैं। अब यहाँ पे स्टूडेंट वन लिखा है मैंने, ठीक है, पर अब ये जो अंदर की चीज़ें हैं, ज़रूरी नहीं है ना कि स्टूडेंट के पास सिर्फ तीन हो, पर यूज़र तो दोनों ही होंगे। मान लो मैं कोई वेबसाइट ही बना रहा हूँ जहाँ पे यूज़र्स हैं जो कि टीचर्स भी हो सकते हैं, स्टूडेंट भी हो सकते हैं। अब नेम, ईमेल, पासवर्ड तो दोनों के ही पास ही होगा, स्टूडेंट्स के पास भी और टीचर्स के पास भी, बट टीचर के पास और भी चीज़ें होंगी, जैसे टेस्ट डालने का ऑप्शन होगा, राइट, सैलरी वैलरी होगी, एज वेज होगा, कब से काम कर रहे हैं, कितना काम कर रहे हैं, वगैरह वगैरह। और स्टूडेंट्स के पास और भी चीज़ें होंगी जैसे कि उनका एज हो गया, क्लास हो गया, कोर्स हो गया। तो ये चीज़ें हम करेंगे इनहेरिटेंस के थ्रू, ठीक है। तो अब देखो ये एक यूज़र की क्लास है। अब हम इनहेरिटेंस का टॉपिक समझने वाले थे, हम हमने ध्यान भटक गया हमारा, तो हम अब इनहेरिटेंस का टॉपिक समझेंगे, इनहेरिटेंस क्या काम करता है, ठीक है। तो ठीक है, तो यहाँ पे अगर ये एक क्लास है यूज़र, अब मैं एक क्लास बनाऊंगा क्लास स्टूडेंट, ठीक है, और स्टूडेंट क्लास बनाऊंगा। अब इसके अंदर भी मुझे ये चाहिए होगा नेम, ईमेल, पासवर्ड, then ये कंस्ट्रक्टर जहाँ पे नेम, ईमेल, पासवर्ड मैं दे रहा हूँ, राइट, और शो यूज़र ये भी फंक्शन बनाना पड़ेगा ताकि यूज़र की डिटेल शो कर पाऊँ। पर इसका एक शॉर्टकट है, क्योंकि ये सारी चीज़ें तो स्टूडेंट में भी होंगी, तो मैं इसको एक्सटेंड कर दूंगा, extends यूज़र को। मतलब मैं इसको ये कह रहा हूँ कि जो यूज़र क्लास है तुम उसको एक्सटेंड कर रहे हो, मतलब यूज़र क्लास के अंदर जो है वो तुम्हारे पास है और तुम अपना भी कुछ बना सकते हो, वो भी तुम्हारे में ऐड हो जाएगा, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से, जैसे कि यहाँ पे protected dollar name email password देख सकते हो, यहाँ पे लिखा हुआ है ऑलरेडी। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, प्रोटेक्टेड, ठीक है, और भी चीज़ें ऐड कर दूंगा, जैसे कि आ, मेरा हो गया एज, ठीक है, मेरा हो गया कोर्स, कुछ इस तरीके से दो चीज़ें ऐड कर दी मैंने यहाँ पे और, ठीक है। बाकी सारी चीज़ें इसके अंदर जितनी चीज़ें हैं वो सारी इसके अंदर आ गई होंगी, तो उसकी हमें दिक्कत लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। अब जो ये शो यूज़र फंक्शन है ये हम देखेंगे कि हम इसको कैसे चेंज करेंगे। अब देखो यहाँ पे मैंने एक स्टूडेंट नाम का बना लिया, ठीक है। ऐसे मैं एक और क्लास बनाता हूँ, क्लास टीचर, ठीक है, इसको भी हम एक्सटेंड कर देंगे क्योंकि यूज़र के अंदर जितनी चीज़ें हो तो एक टीचर के पास भी हैं, ठीक है, पर टीचर के पास और भी कुछ चीज़ें होंगी, ठीक है। टीचर की होगी जैसे सैलरी हो गई, ठीक है, और आ, या सैलरी होगी, एक ही चीज़ रखते हैं, ठीक है। तो देख सकते हो टीचर और स्टूडेंट दोनों ही यूज़र क्लास को एक्सटेंड कर रहे हैं, इनहेरिट कर रहे हैं, पर यहाँ पे अलग अलग वेरिएबल्स ऐड हो रहे हैं, ठीक है। तो इसमें तो ये सारी चीज़ें दोनों में ही होंगी, बट इसमें एज और कोर्स होगा और इसमें सैलरी एक्स्ट्रा होगी, ठीक है। तो ये दोनों चीज़ें कुछ इस तरीके से काम करती हैं। अब देखो यहाँ पे अगर मैं एक स्टूडेंट का बनाता हूँ तो मैं यहाँ पे कैसे लिखूँगा, मैं यहाँ पे यूज़र की जगह क्या लिखूँगा, यहाँ पे लिखूँगा स्टूडेंट, ठीक है। तो ये चीज़ें सेम काम करेंगी। मैं यहाँ पे अगर रिफ्रेश कर दूँ तो देखो ये सेम काम कर रहा है, ठीक है। जबकि स्टूडेंट के अंदर ना ही मैंने शो यूज़र फंक्शन बनाया है ना ही कंस्ट्रक्टर बनाया है, बट फिर भी क्योंकि इसको इनहेरिट करे तो ये सारी चीज़ें इसके अंदर बाय डिफ़ॉल्ट आ गई हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें कुछ इस तरीके से काम कर रही हैं। बट अभी तुम यहाँ पे देखोगे, ठीक है, तो यहाँ पे क्या है कि आ, जो कंस्ट्रक्टर है, ठीक है, यहाँ पे एज और कोर्स को भी लेना चाहिए और जो टीचर वाला टीचर वाले केस में सैलरी को लेना चाहिए, ठीक है। बट कंस्ट्रक्टर के अंदर हम U name, U email, U password लिख रहे हैं, तो क्या हम इस चीज़ को बदल नहीं सकते? बिल्कुल बदल सकते हैं। हमें क्या करना है, इसको कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद हम अपने यहाँ पे आएंगे और हमें पेस्ट कर देंगे और यहाँ पे U name, password, U password इसकी जगह और भी चीज़ें ले लेंगे, जैसे क्या, जैसे कि dollar U age then dollar U course, ठीक है, कुछ इस तरीके से। और मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ और ये पासवर्ड की जगह हम यहाँ पे लिख देंगे एज। तुम देख सकते हो ऊपर का हम कुछ भी चेंज नहीं कर रहे हैं, हम बस चीज़ें ऐड कर रहे हैं एक्स्ट्रा, ठीक है, एज, और यहाँ पे हम लिख देंगे कोर्स, ठीक है। सेम तरीके से यहाँ पे यू एज और यहाँ पे लिख देंगे यू कोर्स, ठीक है। तुम देख सकते हो ये जो हम कर रहे हैं इस कॉन्सेप्ट को बोलते हैं फंक्शन ओवरराइड या मेथड ओवरराइडिंग, जो भी तुम समझ लो, ठीक है। तो इस तरीके से हम क्या कर रहे हैं, जो कंस्ट्रक्टर बना हुआ है इसको हम ओवरराइड कर रहे हैं, मतलब सेम नाम रहेगा बट इसके अंदर की जो चीज़ें हैं वो अलग तरीके से काम करेंगी, ठीक है। ये कोई एरर नहीं देगा, ठीक है। तुम अगर छोड़ दोगे तो ये कंस्ट्रक्टर को बाय डिफॉल्ट कॉल कर पा रहे हो, तुम देख सकते हो, बट अब मैंने यहाँ पे मॉडिफाई कर दिया है, ठीक है, कुछ इस तरीके से। तो अगर मैं इसको सेव करूँ और यहाँ पे रिफ्रेश करूँ तो देखोगे ये अब एरर देगा क्योंकि टू फ्यू आर्गूमेंट्स बोला, क्योंकि इसका जो कंस्ट्रक्टर है वो हमने मॉडिफाई कर दिया। अब यहाँ पे हमें स्टूडेंट के आगे क्या देना है, स्टूडेंट के आगे हमें एज और कोर्स भी देना है। तो मैं यहाँ पे दे देता हूँ 99 एज और यहाँ पे कोर्स में हम दे देते हैं BCA। Then save करते हैं, ठीक है, रिफ्रेश करते हैं तो देखो अब चीज़ें ठीक हुई, बट अभी यहाँ पे दिख नहीं रहा है, ठीक है। तो हमें शो इन्फो फंक्शन को भी थोड़ा मॉडिफाई करना पड़ेगा, तो मैं इसको भी ऐसा कर सकता हूँ, कॉपी करता हूँ और इसके अंदर आता हूँ, ठीक है, पेस्ट करता हूँ। अब ये जो डॉलर नेम ईमेल पासवर्ड ये मुझे यहाँ क्रिएट करने की जरूरत नहीं, मैं इनहेरिट कर रहा हूँ ऊपर से, ठीक है। तो मैं यहाँ पे सिर्फ कॉपी करूँगा, पेस्ट करूँगा दो बार, और यहाँ पे अब पासवर्ड की जगह मैं लिख दूँगा क्या कहते हैं, पासवर्ड के बाद मैं यहाँ पे लिख दूंगा, पासवर्ड के बाद मैं यहाँ पे लिख दूंगा एज, ठीक है। देन यहाँ पे लिख देंगे हम कोर्स, कोर्स लिख दिया हमने यहाँ पे, ठीक है। और यहाँ पे दिस पासवर्ड की जगह मैं लिख दूंगा दिस एज, और यहाँ पे दिस पासवर्ड की जगह मैं लिख दूंगा दिस कोर्स। सेव कर दिया हमने यहाँ पे। अब हम यहाँ पे रिफ्रेश करते हैं तो तुम देख सकते हो अब यहाँ पे दो चीज़ें और आ रही हैं, ठीक है। तो ये कितनी ही कूल चीज़ है, ठीक है। हमने एक यूज़र के अंदर की चीज़ों को एक्सटेंड किया, उनको मॉडिफाई किया, इसको हम फंक्शन ओवरराइडिंग बोलते हैं। नाम सेम होना चाहिए फंक्शन का, इसके अंदर जो पैरामीटर्स ले रहे हो उनको तुम बढ़ा घटा सकते हो, तो ऊपर वाला फंक्शन ओवरराइड हो जाता है। अगर छोड़ दोगे तो बाय डिफॉल्ट ऊपर वाला फंक्शन ही चलेगा, जिस जो तुमने पेरेंट, जो तुम्हारी पेरेंट क्लास है वो वाला फंक्शन चलेगा, ठीक है। तो ये चीज़ तो तुम देख सकते हो, हमने यहाँ पे स्टूडेंट क्लास बनाया है जो कि यूज़र क्लास को एक्सटेंड कर रहा है, ठीक है। तो ये एक्सटेंड keyword का यूज़ करके हम इसको हम इनहेरिटेंस बोलते हैं। अब यहाँ पे नीचे आएंगे तो ये टीचर क्लास भी इनहेरिट कर रही है यूज़र्स को, ठीक है। तो ये सेम चीज़ हमें टीचर क्लास में भी करनी है। अगर हम नहीं करना चाहते मान लो किसी वजह से, तो हम इसको ऐसे ही छोड़ सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे अब एक टीचर का बना लेता हूँ, टीचर, टीचर वन, ठीक है, न्यू, यहाँ पे हम लिख देंगे टीचर, और टीचर के अंदर मुझे यहाँ पे देना पड़ेगा राजेश सर। देन यहाँ पे दे देंगे ईमेल आईडी जो कि होगा Rajesh at the rate Gmail dot com, और जो फिर यहाँ पे पासवर्ड होगा one two three four five six, ठीक है, यह पासवर्ड हो गया। अब अगर मैं teacher one show user function को कॉल करूं कुछ इस तरीके से, एंड यहाँ पे आके रिफ्रेश करूं, तो तुम देखोगे हमें यहाँ पे टीचर की डिटेल मिल रही है, ठीक है। कोई एरर नहीं शो कर रहा है, क्यों? अब जबकि हमने टीचर के अंदर कुछ भी डिफाइन नहीं कर रखा है, क्यों? क्योंकि ये इनहेरिट कर रहा है यूज़र को अगेन, तो यूज़र के अंदर जितनी चीज़ें हैं सारी इसको मिली होंगी। पर मैं अगर चाहता हूँ सैलरी तो सेम मैं इसकी तरह कर सकता हूँ, जैसे कि मैंने शो यूज़र यहाँ पे स्टूडेंट क्लास के अंदर बनाया है और ऊपर वाले फंक्शंस को मॉडिफाई कर लिया, वैसे तुम टीचर में भी कर सकते हो, ठीक है। बट मान लो मैं अलग से ऐसा करना चाहता हूँ, यहाँ पे एक और फंक्शन बनाना चाहता हूँ कुछ इस तरीके से, पब्लिक फंक्शन सो सैलरी, कुछ इस तरीके का, ठीक है। यहाँ पे इको क्या करवाएंगे हम, डॉलर दिस, क्योंकि मैं इस क्लास के वेरिएबल को एक्सेस कर रहा हूँ, सैलरी, कुछ इस तरीके से, ठीक है। तो अब ये एक फंक्शन हो गया, बट अभी हमने इसको सेट नहीं किया तो हमें इसको सेट भी करना पड़ेगा, राइट। तो हम सेट कैसे करेंगे, तो हम काम करते हैं सेट करने के लिए एक फंक्शन बना लेंगे, पब्लिक फंक्शन सेट सेट सैलरी, ठीक है, यहाँ पे हम ले लेंगे अमाउंट और इसके अंदर मैं dollar this arrow salary variable जो कि है salary equal to dollar amount, कुछ इस तरीके का लिख दूंगा, ठीक है। तो ये मैंने सेट और शो का फंक्शन बना लिया जो कि सैलरी को दिखाएगा। अब यहाँ पे टीचर में एक ऑलरेडी एक फंक्शन ऑलरेडी है जो कि यूजर से इनहेरिट होकर आ रहा है इसके पास सो यूजर का। अब मैं यहाँ पे अगर teacher one set salary function को कॉल करूँ और यहाँ पे सैलरी सेट कर देते हैं हम पंद्रह हज़ार, ठीक है। और अगर मैं अब टीचर वन सो सैलरी पे क्लिक करूँ एंड सेव करूँ, देन आप रिफ्रेश करूँ तो तुम देखोगे यहाँ पे सैलरी हमें दिख रही है टीचर की, राइट। तो यार इट्स सुपर कूल। इस तरीके से तुम अलग अलग क्लासेस बना सकते हो, इनहेरिट कर सकते हो, ठीक है। तुम एक क्लास को एक से ज़्यादा बार इनहेरिट कर सकते हो, या तुम ऐसा कर सकते हो यूज़र को तुमने स्टूडेंट से इनहेरिट किया, स्टूडेंट को किसी और से इनहेरिट कर सकते हो, ऐसा पॉसिबल है करना, ठीक है। मल्टी लेवल इनहेरिटेंस पॉसिबल है php के अंदर, अब ज़्यादातर लैंग्वेज में पॉसिबल होती है, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पे हमने एक क्लास बनाया और हमने दो और क्लासेस बनाए जो कि पहली क्लास से इनहेरिट हो रहे थे, तो इस तरीके से है। बट बहुत सारे केस में मान लो कि तुम नहीं चाहते कि तुम्हारा जो क्लास है वो एक्सटेंड हो पाए, ठीक है। अब मान लो तुम तुमने कुछ पूरा एक सिस्टम बनाया है ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग का यूज़ करके, तुम्हारे बाद कोई जूनियर आ जाता है, तुमने नहीं चाहते वो छेड़छाड़ करे और किसी क्लास को एक्सटेंड करे एक्सटेंड करे, ठीक है। तो हम फाइनल keyword use करते हैं। php के अंदर फाइनल keyword की बहुत इंपॉर्टेंस है। अब फाइनल keyword क्या करता है, देखो अभी तो सब कुछ ठीक ठाक काम कर रहा है, ठीक है, यहाँ पे सब कुछ चल रहा है, ठीक है। इसके अंदर जितनी भी हम वेरिएबल यूज़ करें, नेम, ईमेल, पासवर्ड, यहाँ पे क्रिएट नहीं किया हमने, यूज़र के अंदर क्रिएट किया है, यहाँ से इनहेरिट हो पा रहा है। बट मैं चाहता हूँ कि ये इनहेरिट ना हो या इसके अंदर जितने फंक्शन बने हैं वो ओवरराइड ना हो। तो हम क्या करेंगे, तो क्लास के आगे हमें बस एक चीज़ लिखनी है, फाइनल। फाइनल keyword लिख दिया हमने, तो ये अब जैसी बात है, देखो जैसे मैंने फाइनल keyword यहाँ पे लिखा, हमारा टेक्स्ट एडिटर इतना स्मार्ट है वो खुद ही बोल रहा है भाई साहब यहाँ पे फिर गलती कर रहे हो, अगर तुम ऊपर फाइनल keyword लिख रहे हो तो तुम इनहेरिट कैसे कर रहे हो, तुम इनहेरिट नहीं कर सकते अगर तुम फाइनल keyword लिख रहे हो। अगर मैं सेव कर देता हूँ यहाँ पे एंड मैं कहता हूँ मैं तो करूँगा, फिर मैं यहाँ पे रिफ्रेश करता हूँ, देखो यहाँ पे क्या एरर दे रहा है, class student can not extend final class user. जैसी बात है, क्योंकि जिस भी क्लास के आगे तुमने फाइनल लिख दिया उसको ना तुम एक्सटेंड कर सकते हो और ना ही तुम ओवरराइड कर सकते हो। जैसी बात है, एक्सटेंड नहीं कर सकते तो ओवरराइड कैसे करोगे, ठीक है, ये भी एक बात है। अब <clears throat> अब यहाँ पे फाइनल keyword का यूज़ तुम्हें समझ में आ गया होगा मेरे ख्याल से, और यहाँ पे कुछ पढ़ने के लिए नहीं है, समझने के लिए, बस समझो फाइनल keyword जिस क्लास के आगे लिख दोगे वो क्लास इनहेरिट नहीं होती और उस क्लास के अंदर की वैल्यू कोई मॉडिफाई नहीं कर सकते, मतलब फंक्शन को ओवरराइड नहीं कर सकते तुम, ठीक है। तो ये चीज़ समझो। अब यहाँ पे हम देखते हैं, ठीक है, तो आई होप मेरे को पता है कि काफ़ी सारी चीज़ें तुम्हें कंफ्यूजिंग लग रही होगी, पर अगेन मैं कह रहा हूँ कि जो थ्योरी काम की नहीं आती वो बेकार ही लगती है, बट जब तुम्हें यूज़ पड़ेगा तब तुम्हें समझ में आएगा कि हाँ ये तो काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, ठीक है। तो अब देखो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, सभी चीज़ों को हटा देते हैं हम यहाँ से, php स्टार्ट करते हैं फिर से और आप लिखते हैं, ठीक है। तो देखो मान लो कि मैं यहाँ पे क्लास बनाता हूँ, ठीक है, क्लास ए बनाया मैंने, ठीक है, ऐसे मैं ढेर सारे क्लासेस बना लेता हूँ यहाँ पे, क्लास ए, ठीक है, क्लास ए बना दिया मैंने, यहाँ पे क्लास बी बना दिया, ठीक है, यहाँ पे क्लास सी बना दिया, यहाँ पे क्लास डी बना दिया। अब देखो, मुझे नहीं पता कि क्लास कौन सा ऑब्जेक्ट किस क्लास का, अगर मैं पता करना चाहता हूँ, फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे ओबीजे लिख देता हूँ, ठीक है, ओबीजे लिख दिया मैंने, यहाँ पे मैंने लिख दिया न्यू ए, तो अब ये ए क्लास का एक ऑब्जेक्ट बन गया, ठीक है, पर मैं को नहीं पता कि ये किस क्लास का ऑब्जेक्ट है, मैं पता करना चाहता हूँ, तो मैं कैसे पता करूँगा? तो मैं यहाँ पे इंस्टेंस ऑफ एक फंक्शन है php के अंदर ऑलरेडी, वैसे तो देख के पता लग रहा है, बट इन केस पता नहीं क्यों बनाया फंक्शन को, बट इन केस अगर तुम्हें पता करना हो कि ये जो ऑब्जेक्ट है क्या ये क्लास इस, इस क्लास का ऑब्जेक्ट, अब ये तुम्हें ज़रूरत कैसे पड़ेगी, तो मान लो तुमने कहीं ऊपर बहुत ऊपर इसे इनिशिएट किया, राइट, बहुत लंबा चौड़ा कोड है बीच में, बहुत लंबा चौड़ा, ये काफ़ी अंदर है, बहुत एकदम हज़ारों लाइन्स हैं कोड्स की, पर तुमने एक ऑब्जेक्ट यूज़ किया पर तुम्हें ये नहीं पता कि ऑब्जेक्ट किस क्लास का है। जैसी बात है डेफिनेशन तो तुम ढूंढना पड़ेगा, पर अगर तुम ऑब्जेक्ट को यूज़ कर रहे हो और तुम्हें पता करना तुरंत एट द मोमेंट कि ये ऑब्जेक्ट जो किस क्लास का है, तो कैसे पता करोगे? तो यहाँ पे हमारे पास एक फंक्शन है instanceof, instanceof, क्योंकि ये जो ऑब्जेक्ट होता है इसको हम इंस्टेंस ही बोलते हैं, ये इंस्टेंस होता है इस क्लास का, ए क्लास का एक इंस्टेंस है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या लिखेंगे, तो हम चेक करते हैं। अब मान लो कि तुम्हें पता है कि चार तो क्लासेस हैं, मतलब A B C D classes हैं, पर तुम्हें श्योर नहीं हो कि ये जो ऑब्जेक्ट यूज़ कर रहे हो ये किसका है, तो तुम यहाँ पे क्या करोगे, यहाँ पे लिखोगे dollar O B J, dollar O B J instance of कोई भी क्लास देते हैं यहाँ पे ए। तब यहाँ हमें क्या बोल रहे हैं, हम यहाँ पे इसे पूछ रहे हैं क्या ओबीजे जो है वो ए का इंस्टेंस है, और ये हमें बुलियन वैल्यू रिटर्न करेगा। अगर मैं इसको वार डंप के अंदर टैग कर दूँ, रैप कर दूँ, मतलब वार डंप, क्योंकि वार डंप ही है जो फॉल्स को भी दिखाएगा, क्योंकि फॉल्स होता है तो स्क्रीन पर कुछ दिखता नहीं अगर मैं इको इको करा देता हूँ। तो मैं यहाँ पे रिफ्रेश करूँगा तो देखो बूल टू दे रहा है, राइट। बट मैं अगर इससे पूछूँ कि ए का नहीं, क्या बी का है, तो ये देगा नहीं भाई साहब बी का नहीं है, क्या बोल रहे हो, ठीक है, देखो फॉल्स दे रहा है। तो ये इंस्टेंस ऑफ एक फंक्शन है, वैसे इतना इंपॉर्टेंट नहीं है बट फिर भी मैं बता रहा हूँ, तुम्हें पता होना चाहिए, राइट, क्या पता कब कोई पूछ ले। अब ये चीज़ें हो गई। अब यहाँ पे हम कॉन्स्टेंट्स के बारे में पढ़ेंगे। अगर तुम्हें नहीं पता कॉन्स्टेंट्स को क्रिएट कैसे करते हैं, कॉन्स्टेंट्स क्या होते हैं, तो मैं ऑलरेडी पहले ही वीडियो में हमने कॉन्स्टेंट्स के बारे में अच्छे से पढ़ा था, समझा था कॉन्स्टेंट्स क्या होते हैं, उनको कैसे क्रिएट करते हैं, कैसे एक्सेस करते हैं, ठीक है। पर हम यहाँ पे कॉन्स्टेंट्स की स्पेशल इंपॉर्टेंस होती है ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग के अंदर, वो क्यों होती है मैं बताता हूँ। अब देखो ये इसको मैं हटा देता हूँ, यहाँ पे मैं एक क्लास बनाता हूँ, क्लास, ठीक है, क्लास, और यहाँ पे मैं देता हूँ यूज़र, इस तरीके से कुछ, और ये मैंने बना दिया, ठीक है। आप सभी को पता है कांस्टेंट बनाने के लिए क्या लिखना होता है, कॉन्स्ट keyword लिखना होता है, ठीक है। कॉन्स्ट keyword लिखने के बाद तुम यहाँ पे कांस्टेंट का नाम लिखोगे, वैसे तुम स्मॉल में भी लिख सकते हो, कुछ भी लिख सकते हो, बट समझदार लोग और अच्छे प्रोग्रामर्स रिकमेंड करते हैं कि तुम जो भी कांस्टेंट का नाम लिखो कैपिटल में लिखो, ताकि पढ़ने वाले को पता लग जाए कि ये कांस्टेंट है, ठीक है। तो मैं कैसे लिखूंगा, यहाँ पे लिखूंगा स्पेशल, यहाँ पे लिखूंगा यूजेस, ऐसा कुछ, ठीक है, कुछ इस तरीके से यूजेस, ठीक है। तो तुम यहाँ पे बड़े में लिखो। अब यहाँ पे क्या लिखूंगा मैं, यहाँ पे लिखूंगा क्लास यूसेज, ठीक है, कुछ इस तरीके से। अब इसके अंदर मैं कोई वैल्यू लिख सकता हूँ, तो लिख दूंगा this this class manages all users of student and teachers type, ठीक है। ये मैंने एक मैसेज शो करवा दिया। अब कॉन्स्टेंट्स की खास बात ये होती है कि तुम अगर इसको एक्सेस करना चाहते हो तो तुम यहाँ पे इसको बाहर डायरेक्ट भी एक्सेस कर सकते हो, तुम्हें बस Scope Resolution Operator का यूज़ करना पड़ेगा। अब Scope Resolution Operator क्या होता है, तो देखो नॉर्मली अगर तुमने यहाँ पे कोई वेरिएबल बनाया होता, ठीक है, जो कि पब्लिक होता, तो तुम उसको एरो फंक्शन का यूज़ करके एक्सेस करते, राइट। बट क्लासेस को एक्सेस करने का क्या तरीका है, तुम इसको बिना फंक्शन को बनाए, मतलब बिना इसका ऑब्जेक्ट बनाए एक्सेस कर सकते हो बाहर। कैसे? तो यहाँ पे सिंपली तुम्हें इको करना है, इको करने के बाद क्लास का नाम लिखना है जो कि है यूज़र, और डबल क्या कहते हैं Scope Resolution Operator कैसे लिखते हैं, तो ये रेशियो का दो बार साइन लिख दो, तो ये Scope Resolution Operator हो गया। अब हम इसके अंदर का Constant एक्सेस कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं कैसे लिखूंगा, यहाँ पे लिखूंगा क्लास यूसेज, ठीक है, कुछ इस तरीके से। तो इस तरीके से मैं डायरेक्ट अंदर के Constant को बाहर यूज़ कर सकता हूँ। मैं यहाँ पे आऊँगा, रिफ्रेश करूँगा तो तुम देख सकते हो this class manages all users of student and teachers types, ठीक है। तो ये Constant की एक स्पेशल इंपॉर्टेंस होती है हमारे क्लासेस के अंदर बहुत ही ज़्यादा, ठीक है। जब तुम अगेन मैं बोल रहा हूँ कि जो ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग है, अगर तुम कोर्स में अच्छे हो, कोड में अच्छे हो, कोर्स बनाना आता है तुम्हें, कुछ भी बनाना आता है, कोई भी प्रोजेक्ट पे तुम थिंकिंग अच्छी है तुम्हारी कि इस कॉन्सेप्ट या इस लॉजिक को कैसे बनाना है, तो तुम्हें ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग बहुत बढ़िया लगेगी। बट अगर तुम सिर्फ कोर php प्रोजेक्ट्स बनाने में इंटरेस्टेड हो और दिमाग को ज़्यादा खर्च नहीं करना चाहते, तो तुम सोचोगे ये तो टाइम वेस्ट है, इतने से तो मैं कोर में ही लिख लूँ, लिख सकते हो। बट जब तुम फ्रेमवर्क पे जाओगे लारावल और कोऑर्डिनेटर, तो वहाँ यही सब है। तो अगर तुम ये कोर कॉन्सेप्ट्स को नहीं समझोगे कि ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड का जो फंडामेंटल्स है क्या है, तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा दिक्कत होने वाली है, ठीक है। तो चलो ये चीज़ें हो गई। अब देखो यहाँ पे अगर मैं किसी Constant को बाहर यूज़ कर सकता हूँ, तो क्या मैं किसी Constant को अंदर भी यूज़ कर सकता हूँ? चलो देख लेते हैं। मैं यहाँ पे आता हूँ और मैं यहाँ पे एक फंक्शन बना लेते हैं, ठीक है। मैं यहाँ पे एक पब्लिक फंक्शन बनाता हूँ, पब्लिक फंक्शन शो ऐसा कुछ, और इसके अंदर मैं इको करवा देता हूँ। क्या मैं इसको ऐसे डायरेक्ट लिख सकता हूँ, क्लास अंडरस्कोर यूसेज? चलो देख लेते हैं, एरर दे देगा, बिल्कुल देगा, पर फिर भी मैं तुम्हें दिखा रहा हूँ। अब देखो, ठीक है, तो मैं इसको कर देता हूँ कमेंट, मैं यहाँ पे करता हूँ रिफ्रेश। तो देखो यहाँ पे कुछ नहीं दिख रहा क्योंकि अभी हमने बस इसको डिफाइन किया, कॉल नहीं किया है। कॉल करने के लिए क्योंकि एक पब्लिक फंक्शन है तो इसका हमें ऑब्जेक्ट बनाना पड़ेगा, तो हम बना लेते हैं यहाँ पे dollar O B is equal to new user, न्यू यूज़र, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, डॉलर ओ बी के अंदर से शो को कॉल करता हूँ कुछ इस तरीके से। सेव करते हैं, यहाँ पे आके रिफ्रेश करते हैं तो तुम देखोगे क्या बोल रहे हैं, ठीक है। तो देख सकते हो यहाँ पे अनडिफाइंड Constant class ये सब लिखा आ रहा है। अब यहाँ पे तुम कहोगे तो ये तो कैसे एक्सेस करेंगे कि हम जैसे हमने यहाँ पे ये user underscore class user Scope Resolution Operator लगा के एक्सेस किया था, ऐसे ऐसे एक्सेस करेंगे फिर बिल्कुल तुम ऐसे कर सकते हो कुछ इस तरीके से, ठीक है। मैं यहाँ पे आऊँगा, यहाँ पे रिफ्रेश करूँगा और यहाँ पे रिफ्रेश करने के बाद देख सकते हो यहाँ पे this class manages all users of student of type, देख सकते हो यहाँ पे दिखा रहा है, ठीक है। तो बिल्कुल तुम ऐसे यूज़ कर सकते हो, बट इससे बेटर मैं बताऊंगा यूजर्स की जगह तुम क्या यूज़ कर सकते हो। जैसे कि दिस होता था वैसे यहाँ पे एक है self. self का यूज़ करके तुम उसी जो जिस क्लास में हो उस क्लास के किसी भी Constant को यूज़ कर सकते हो। self का मतलब होता है कि ये जो क्लास है तुम इसी को कह रहे हो भाई साहब तुम्हारा जो Constant है उसको हम एक्सेस कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्लास का नाम लिखना है या self लिखना सेम बात है, अगर तुम क्लास के अंदर हो तो। यहाँ पे सेव करूंगा, यहाँ पे आके रिफ्रेश करूंगा तो देखोगे कुछ नहीं हुआ, बिल्कुल सेम रिजल्ट मिल रहा है हमें। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें थी, ठीक है। तो अभी तक हमने काफ़ी सारी कॉम्प्लिकेटेड और इंपॉर्टेंट चीज़ों के बारे में पढ़ा है, मैंने हर एक चीज़ एग्जाम्पल से समझाई है, बट ये था लेवल वन कॉम्प्लेक्सिटी का, डिफिकल्टी का। अब इसके बाद लेवल टू आ रहा है, मतलब अभी जो मैं चीज़ें बताऊंगा इससे भी ज़्यादा कंफ्यूजिंग लगेंगी तुम्हें, तो डरना मत और आराम से समझना, ठीक है। ठीक है, मैं इसको हटा देता हूँ। अब बहुत लोग ये सोच रहे हैं कि मैंने ये नहीं बताया कि ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड के अंदर कुछ कॉन्सेप्ट्स होते हैं जो कि अगर तुमने कभी भी स्कूल में ट्वेल्थ में पढ़ी हो, कंप्यूटर साइंस हो तुम्हारे पास या पाइथन हो, ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड पढ़ी हो तुमने, तो तुमने सुना होगा इनहेरिटेंस, पॉलीमॉर्फिज्म के बारे में, डेटा हैंडलिंग, डेटा हाइडिंग के बारे में, है ना, फंक्शन ओवरराइडिंग के बारे में। तो ये सारे चीज़ें जो हैं मैं नाम लेके नहीं बता रहा हूँ, बट हम कर वही रहे हैं, ठीक है, अलग अलग चीज़ें, क्योंकि नाम में क्या रखा है मेन तो है, तुम थ्योरी तो नेट पर भी जाकर पढ़ सकते हो, प्रैक्टिकल चीज़ तुम्हें समझ में आनी चाहिए, इसलिए मैं प्रैक्टिकली बता रहा हूँ। और मैं यहाँ पे इसको सेव करता हूँ। अब हम पढ़ेंगे Abstract Classes के बारे में। अभी तक हमने देखा कि क्लासेस नॉर्मल तरीके से क्रिएट की जाती हैं, फिर एक क्लासेस होते हैं जिसके आगे हम फाइनल लिखते हैं, वो क्लासेस एक्सटेंड नहीं होती। अब हम पढ़ रहे हैं Abstract Classes के बारे में। Abstract Classes क्या होती हैं? तो बेसिकली Abstract Classes ऐसा समझो कि आ, कुछ फंक्शंस का सेट होता है, ठीक है, कुछ फंक्शन का सेट होता है कि मेरे पास एक Abstract class है जिसके अंदर मैंने बोल रखा है कि ये एक वेरिएबल है, ये एक वेरिएबल है, ये एक फंक्शन है, ये एक फंक्शन है। मैं उसको कोई डिटेल नहीं लिख रहा हूँ, मैं बस वहाँ पे बता रहा हूँ कि ये चीज़ें हैं इस क्लास में। तो अब उस Abstract class को जितने भी क्लास एक्सटेंड करेंगे उनमें वो वो फंक्शन डिफाइन होने चाहिए, नहीं होंगे तो एरर शो करेंगे, भाई साहब तुमको कहा गया था कि ये सब डिफाइन करना, तुमने डिफाइन किया नहीं है, तो ज़रा कर दो, ठीक है। मैं इसको ज़रा प्रैक्टिकल करके बताता हूँ। तो Abstract class बनाने के लिए हम Abstract keyword का यूज़ करते हैं। यहाँ पे हमें लिखना है एब्स्ट्रैक्ट, ठीक है, देन क्लास लिखना है, जाहिर सी बात है। अब क्लास के बाद हम उस क्लास का नाम लिखेंगे। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे लिख देता हूँ यूज़र, ठीक है, यूज़र लिख दिया और यूज़र टेम्पलेट लिख देते हैं, यूज़र टेम्पलेट कुछ इस तरीके से। और इस क्लास के अंदर हम अब कोई भी Abstract Class के अंदर कम से कम एक एब्स्ट्रैक्ट वो होना चाहिए, तो वो एक्स्ट्रा मतलब एक एब्स्ट्रैक्ट मेथड होना चाहिए कम से कम, ठीक है। तब देखो यहाँ पे आ, मैं अगर पब्लिक वेरिएबल्स बनाता हूँ, पब्लिक, इसके अंदर जितनी भी तुम प्रॉपर्टीज़ बनाओगे या तो वो पब्लिक होने चाहिए या तो प्रोटेक्टेड होने चाहिए, ठीक है। प्राइवेट नहीं हो सकता Abstract क्लासेस, Abstract Classes के अंदर, या तो प्रोटेक्टेड होने चाहिए या तो पब्लिक होने चाहिए, प्राइवेट नहीं रख सकते तुम, ये चीज़ ध्यान रखना। तो मैं यहाँ पे पब्लिक बनाता हूँ, पब्लिक बनाने के बाद यहाँ पे कुछ बनाता हूँ डॉलर नेम, ठीक है, डॉलर ईमेल, ठीक है, ये कुछ दो चीज़ें बना दी मैंने। और यहाँ पे नीचे आते हैं हम, यहाँ पे हम फंक्शन बना देते हैं, फंक्शन, ठीक है, फंक्शन बना दिया मैंने यहाँ पे, यहाँ बना दिया से नेम कुछ इस तरीके से। और इस फंक्शन से नेम में आने के बाद हमने यहाँ बना दिया इको डॉलर नेम कुछ इस तरीके से लिख देते हैं हम my name is dollar name, ठीक है, डॉलर नेम जैसे बात है। अब ये चीज़ रिलेटेड नहीं है ऊपर वाले से, बट मैं बता रहा हूँ बताने के लिए। अब देखो ये चीज़ अगर मैंने ऐसे की है तो ये कोई एरर नहीं देगा, मैं Abstract Classes के अंदर ऐसा कर सकता हूँ, ठीक है। बट फिर कहोगे कि ये नॉर्मल क्लास से अलग कैसे है, तो ठीक है, मान लो मैं ये चाहता हूँ कि यूज़र टेम्पलेट है, ये दो फंक्शन है तो बने हुए हैं, बट जो भी क्लास इसको एक्सटेंड करे, फॉर एग्जाम्पल अगर मैं यहाँ पे एक्सटेंड करता हूँ, मान लो मैं यहाँ पे एक क्लास बना रहा हूँ क्लास क्लास स्टूडेंट, और ये एक्सटेंड करेगा मेरे ऊपर वाले क्लास को जो कि है यूज़र टेम्पलेट, कुछ इस तरीके से, ठीक है। और यहाँ पे मैं एक ऑब्जेक्ट बना देता हूँ डॉलर ओबीजे, जो कि ऑब्जेक्ट होगा स्टूडेंट का, जाहिर सी बात है स्टूडेंट, ठीक है। और मैं यहाँ पे अगर इसको सेव करूँ, रिफ्रेश करूँ, तो देखो यहाँ पे कोई एरर नहीं है, ठीक है। मैं नॉर्मली यूज़ कर सकता हूँ ओबीजे को, और यहाँ पे आ, लिख सकता हूँ कि से नेम, कुछ इस तरीके से से नेम, यहाँ पे ब्रैकेट लगा के इसके अंदर हम लिख देंगे मोनू, कुछ इस तरीके से। और मैं यहाँ पे आऊँ, रिफ्रेश करूँ इस चीज़ को, तो तुम देखोगे सेम तरीके से काम कर रहा है। बट फिर Abstract Classes में और नॉर्मल क्लासेस में डिफरेंस क्या है, तो देखो मान लो मैं ये चाहता हूँ कि जितनी भी क्लासेस इसको एक्सटेंड करें, जो अंदर की क्लासेस है वो तो वो एक्सेस कर ही सकती हैं, बट कुछ और क्लासेस है जो उनको डिफाइन करना पड़ेगा, जो कि अलग होनी चाहिए बट उनको डिफाइन करना पड़ेगा, ठीक है। वहाँ पे हम इसको यूज़ कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, तो यहाँ पे अगर मुझे किसी भी मेथड को, जैसी बात है तुम वेरिएबल को एब्स्ट्रैक्ट नहीं कर सकते, पर तुम मेथड्स को एब्स्ट्रैक्ट कर सकते हो। अब तुम्हें किसी भी मेथड को अगर एब्स्ट्रैक्ट बनाना है तो तुम कैसे बनाओगे, यहाँ पे लिखोगे एब्स्ट्रैक्ट देन फंक्शन, ठीक है, और बाय डिफ़ॉल्ट ये पब्लिक रहता है, तो यहाँ पे फंक्शन लिख दिया तुमने, ठीक है, तुम चाहो तो पब्लिक लिख सकते हो। तो यहाँ पे एब्स्ट्रैक्ट फंक्शन लिख दिया तुमने। अब फंक्शन लिखने के बाद तुम्हें क्या करना है, यहाँ बताना है कि क्या फंक्शन का नाम होना चाहिए, जो कि नेम होना चाहिए मेरे ख्याल से सेट नेम, ठीक है, सेट नेम। और यहाँ पे सेट नेम जो है वो एक वेरिएबल लेगा नेम, ठीक है, बस इतना। आप अगर देखो जैसे मैंने यहाँ पे किया सेमीकोलम, यहाँ पे एक एरर आने लग गया। अभी एरर क्यों आ रहा है तो मैं बताता हूँ। मैं यहाँ पे आके क्या करता हूँ, इसको रिफ्रेश करता हूँ, तो तुम देखोगे class student contains one abstract method and must be therefore be declared abstract और इंप्लीमेंटेड द रिमेनिंग मेथड्स। तो यही कह रहा है कि भाई साहब क्लास के अंदर एक एब्स्ट्रैक्ट मेथड है। एब्स्ट्रैक्ट मेथड मतलब मैं इसको कह रहा हूँ कि ये एक फंक्शन है जो कि डिफाइन होना चाहिए जितने भी क्लासेस इस क्लास को एक्सटेंड कर रहे हैं। तो इस, इसने इसके अंदर देखा पर इसके अंदर तो ऐसे कोई फंक्शन डिफाइन नहीं हो रखा है, तो इसने कहा भाई साहब एरर दो इसे, तो ये एरर दे रहा है। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे मुझे डिफाइन करना पड़ेगा सेम नाम से जो भी Abstract Classes के अंदर है। मैं, मैं यहाँ पे आऊँगा, लिखूँगा फंक्शन, ठीक है, यहाँ पे मैं ऐसे लिख देता हूँ पब्लिक फंक्शन सेट नेम, यहाँ पे हम ले लेंगे डॉलर नेम, और यहाँ पे सेव करूँगा जैसे मैं, तब एरर नीचे आ गया है क्योंकि मैंने ये पब्लिक गलत लिखा है, ओके पब्लिक, ठीक है, देख सकते हो अब एरर चला गया यहाँ पे, ठीक है। मैं यहाँ पे आऊँगा, यहाँ पे इसको रिफ्रेश करूँगा, देख सकते हो एरर यहाँ पे चला गया। तो यही है। अब Abstract Classes के अंदर मैंने मान लो और भी चीज़ें की रखी होती कुछ इस तरीके से, तो जितने भी मैं यहाँ पे चीज़ें बोलूँगा वो इस बंदे को जो भी एक्सटेंड कर रहा है इसको डिफाइन करना ही पड़ेगा अपने अंदर। हम देखो मान लो कोई अगर स्टूडेंट का क्रिएट कर रहा है, ठीक है, और टीचर का कुछ क्रिएट कर रहा है जिसमें बहुत सारी चीज़ें कॉमन है जो कि दोनों में होनी ही होनी चाहिए, ठीक है, बट कुछ अलग तरीके से काम करेगी, जैसे कि जो टीचर है उसकी सैलरी काउंट होनी चाहिए, है ना, इन्फो में। जैसे यहाँ पे अगर मैं शो इन्फो बनाता और अगर मैं इसको स्टूडेंट में भी एक्सटेंड कर रहा हूँ, टीचर में भी एक्सटेंड कर रहा हूँ, तो मैं चाहूँगा ना कि शो इन्फो में कुछ चीज़ें अलग तरीके से दिखें टीचर के लिए और स्टूडेंट के लिए अलग तरीके से दिखें। तो मुझे अब फंक्शन ओवरराइड करने की ज़रूरत नहीं है, मैं फंक्शन को बना सकता हूँ, बट अगर मैं फंक्शन नहीं बनाऊँगा तो एरर भी देगा। इससे क्या होगा कि मेरे मिस्टेक्स करने के चांसेस कम हो जाएंगे, क्योंकि मैंने पहले यहाँ पर लिखा हुआ है कि ये फंक्शन बनाना ही बनाना है, तो मुझे ध्यान रखे कि अच्छा ये फंक्शन मैं भूल गया हूँ, इस फंक्शन को मुझे बनाना है, नहीं तो ये एरर देगा, ठीक है। तो ये Abstract, Abstract Classes का यूज़ होता है, इसको हम डेटा हाइडिंग बोल सकते हैं, तुम चाहो तो। पर फिर यही चीज़ है, ठीक है। तो Abstract Classes में उतना डिटेल में घुस के समझने वाली कोई चीज़ नहीं है। मैं अगेन बोल रहा हूँ कि तुम इसका यूज़ नहीं करोगे तो तुम्हें बेमतलब की चीज़ ही लगेगी। तुम इसके बारे में नेट पे जाके पढ़ सकते हो, तुम चाहो तो खुद बना के देख सकते हो, और तुम अगर थोड़े इंटेलिजेंट हो तो समझ पा रहे हो कि इसका यूज़ क्या होगा मेनली, ठीक है। तो जैसे एब्स्ट्रैक्ट होता है वैसी एक इंटरफेस नाम की एक चीज़ होती है php के अंदर। तुमने इंटरफेसेस के बारे में नहीं सुना होगा अभी तक php में, किसी भी प्रोजेक्ट में मेरे मुंह से, ज़्यादातर लोगों के मुंह से नहीं सुना होगा। इंटरफेसेस क्या करते हैं, तो इंटरफेसेस Abstract Classes की तरह ही होते हैं, बट उनको हम एक्सटेंड की जगह इंप्लीमेंट करते हैं। extends keyword की जगह implements keyword का use करके use करते हैं। अब वो क्या है, उनमें क्या ऐसा डिफरेंस है, चलो देख लेते हैं। मैं यहाँ पे Abstract Class को यहाँ से हटा देता हूँ, ठीक है।
अब ठीक है, तो हम यहाँ पे इंटरफेस keyword लिखेंगे, देन इंटरफेस का नाम लिखेंगे। हम यहाँ पे class व्लास नहीं लिखेंगे, डायरेक्ट इंटरफेस का नाम लिखेंगे, जो कि होगा हमारे केस में टेम्पलेट। देन अब यहाँ पे Abstract Classes जैसा सीन नहीं है, तो तुम यहाँ पे प्रॉपर्टी नहीं दे सकते, जैसे कि तुमने Abstract Classes में देखा था, ये काफ़ी हद तक Abstract Classes जैसा ही है। इसमें भी हम यही बता रहे होते हैं कि भाई साहब ये ये कुछ गिने चुने फंक्शन है जो कि जो भी तुम class बना रहे हो उसमें होने ही होने चाहिए, ठीक है। एक इंटरफेस को मल्टीपल क्लासेस अगर use करते हैं तो उस कॉन्सेप्ट को पॉलीमॉर्फिज्म बोलते हैं। अगर तुम सुनना चाहते हो ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड के, मैं बता नहीं रहा क्योंकि तुम ये चीज़ गूगल कर सकते हो, बहुत ईजिली तुम्हें मिल जाएगा, ठीक है। तो इंटरफेस जो होता है वो काफ़ी हद तक तुम्हें Abstract Classes जैसा ही दिखेगा। इसके अंदर भी हम कुछ फंक्शंस बनाएंगे जिसको हमने मतलब ये बोल रखा है कि भाई साहब जो भी तुम जिसमें जिस भी class में तुम इस इंटरफेस को इंप्लीमेंट कर रहे हो उस class में ये ये फंक्शंस होने ही चाहिए, नहीं तो हम एरर देंगे, ठीक है। फिर डिफरेंस क्या है, तो इसके अंदर तुम प्रॉपर्टी नहीं दे सकते, जैसे कि Abstract Classes में तुम देख रहे थे तो हम नॉर्मल प्रॉपर्टी भी दे रहे थे, राइट, वेरिएबल्स क्रिएट कर रहे थे। तुम यहाँ पे वेरिएबल क्रिएट नहीं कर सकते, तुम यहाँ पे पब्लिक नॉर्मल सा फंक्शन नहीं बना सकते। जितने भी तुम अंदर फंक्शन बनाओगे बाय डिफॉल्ट वो इंटरफेस का हिस्सा होते हैं और एब्स्ट्रैक्ट होते हैं, ठीक है, वो एब्स्ट्रैक्ट ही होते हैं सारे, जितने भी मेथड्स होंगे सारे एब्स्ट्रैक्ट मेथड होते हैं। तो इसलिए हमें यहाँ पे एब्स्ट्रैक्ट लिखने की जरूरत नहीं क्योंकि एक इंटरफेस है, class नहीं। इसके अंदर जितनी चीज़ें सारे एब्स्ट्रैक्ट होते हैं बाय डिफॉल्ट, ठीक है। तो या तुम यहाँ पे प्रॉपर्टी नहीं दे सकते, ये एक डिफरेंस है। और एक और चीज़ है कि इसके अंदर जितने, जैसे कि जो हमारा आ, क्या कहते हैं Abstract Class होता है उसके अंदर जो एक्सेस मॉडिफायर होता है या तो वो पब्लिक होता है या तो प्रोटेक्टेड होता है, बट इंटरफेस में जितने भी तुम यहाँ पे मेथड्स बनाओगे या डिक्लेयर करोगे वो सारे पब्लिक होने चाहिए, ये एक डिफरेंस और है, ठीक है। चलो हम देख लेते हैं कैसे करते हैं। और हाँ, एक और कि Abstract Class को तुम extends keyword का use करके लिखते हो, पर इंटरफेस को तुम extends keyword का use करके नहीं लिखोगे, तुम उसको implements keyword का use करके लिखोगे। और तुम अगर किसी class को एक्सटेंड करो तो एक्सटेंड करने के साथ साथ भी इंप्लीमेंट कर सकते हो। मैं बताऊंगा इसका क्या मतलब है। अब देखो यहाँ पे इंटरफेस है, ठीक है, इंटरफेस मैंने यहाँ पे बना रखा है। मैं यहाँ पे कुछ फंक्शन बना देता हूँ, यहाँ पे लिख देता हूँ पब्लिक, क्योंकि जितने भी चीज़ें अंदर सारी पब्लिक होनी चाहिए जैसे कि हमने बताया था। यहाँ पे लिखेंगे फंक्शन और यहाँ पे लिखेंगे एफ एन वन, फंक्शन वन लिख रहा हूँ मैं, ठीक है। सेव कर दिया मैंने, ऐसी कॉपी करके पेस्ट कर दिया। वन, यहाँ पे लिख देते हैं टू, ठीक है, और यहाँ पे हमने लिख दिया थ्री, ठीक है। तो मैंने कुछ फंक्शंस यहाँ पे बना दिए। अब मैं इसके अंदर ऑपरेटर्स भी बना सकता हूँ। अगर मैं यहाँ पे लिख दूँ डॉलर नेम, ठीक है, इसके अंदर मैं लिख दूँ डॉलर नेम डॉलर एज, कुछ इस तरीके से। तो मैंने कुछ डिफाइन कर दिया। ये टेम्पलेट है जो कि जो भी class बन रहा है उस class को फॉलो करना ही है। तो मैं क्या करूँगा, मैं class बनाता हूँ class न्यू class, ऐसा कुछ लिखता हूँ। और यहाँ पे अब extends ना लिख के मैं क्या लिखूंगा, यहाँ पे लिखूंगा मैं implements, ठीक है, ध्यान देना implements। अब मैं यहाँ पे इंटरफेस का नाम लिख दूंगा जो कि है टेम्पलेट, ठीक है, यहाँ पे मैंने लिख दिया। अब देखो, अब अगर मैं इसको सेव करता हूँ तो जैसे कि मैंने बताया था जब तक हम ऑब्जेक्ट नहीं बनाते ना उस class का कोई वजूद नहीं होता वैसे, ठीक है।
ओके, कोई गलती हो रही है, temp, okay spelling mistake, template. Save करते हैं इस चीज़ को, रिफ्रेश करते हैं। तो अब तुम देखोगे यहाँ पे हमें एरर शो हो रहा है, क्या, class new class contains three abstract methods. ये कह रहा है कि जो न्यू class है उसके अंदर तीन एब्स्ट्रैक्ट मेथड्स हैं, ठीक है, जो कि डिक्लेयर होने चाहिए, ठीक है, जो कि है हमारा function one, function two and function three, जो कि नहीं है, तो इसलिए एरर दे रहा है। देख सकते हो सेम एरर हमें एब्स्ट्रैक्ट में भी मिल रहा था, बट डिफरेंस यही है, ठीक है। तुम चाहो तो इंटरफेस यूज़ कर सकते हो, चाहो तो एब्स्ट्रैक्ट यूज़ कर सकते हो, जो भी तुम्हें ठीक लगे। अब इसके अंदर चलो हम फंक्शन बना देते हैं। फिर हम यहाँ लिखते हैं public, public function F N one, ठीक है। ये ध्यान रहे कि जो हमने यहाँ पे पब्लिक लिखा है यहाँ पे भी पब्लिक ही होना चाहिए, ठीक है। तो ये चीज़ तुम अलग नहीं कर सकते। अब यहाँ पे अगर मैं एफ एन वन बना दिया मैंने यहाँ पे, ठीक है, तो अब यहाँ पे रिफ्रेश करूँगा तो दो की जगह एक की जगह दो, तीन की जगह दो एरर दे रहा है सिर्फ, ठीक है। तो, तो मैं यहाँ पे एफ एन वन बना लिया। अब देखो यहाँ पे तुम देख सकते हो यहाँ पे डिट्टो बनाया मैंने F N one F N one. तो क्या मैं यहाँ पे कोई एक्स्ट्रा वैल्यू नहीं ले सकता कुछ इस तरीके से? आ, ऐसे रिफ्रेश करूँ तो नहीं ले सकते, ये एरर देगा, जैसी बात है, क्योंकि जो डिक्लेयर किया है तुमने यहाँ पे, राइट, उससे मैच होना चाहिए एग्जाम एग्जैक्टली। बट अगर तुमने ये Abstract Class बनाई होती तो तुम ऐसा कर सकते हो, तुम वैल्यूज ले सकते हो। अगर ऊपर तुमने मान लो वैल्यू नहीं दे रखी और नीचे तुम वैल्यू देना चाहते हो तो तुम ऐसा कर सकते हो एब्स्ट्रैक्ट के अंदर, बट ये इंटरफेस है तुम इसमें नहीं कर सकते, तुम्हें एग्जैक्टली ऊपर जैसा ही करना होगा। समझ लीजिए एब्स्ट्रैक्ट का ही एक समझो स्ट्रिक्ट फॉर्म है, Abstract Class ये बस थोड़ा स्ट्रिक्ट है, स्ट्रिक्टली काम करता है। तो अब यहाँ पर हम नीचे आते हैं, एक और फंक्शन यहाँ पे बना लेते हैं समझाने के लिए। वैसे तो ये टाइम वेस्ट है बट फिर भी मैं समझाने के लिए बता रहा हूँ। यहाँ पे अब ये एफ एन वन है, मैं यहाँ पे एफ एन टू दे देता हूँ और यहाँ पे मैं कोई एट्रीब्यूट नहीं दे रहा इसे, तो अगेन वही एरर देगा कि भाई साहब एफ एन टू जो है वो कुछ रिसीव कर रहा है, तुमने यहाँ पे लिखा नहीं है, पर मैं ठीक है दे देते हैं भाई, हेलो नेम। अब मैं यहाँ पे रिफ्रेश करता हूँ, ठीक है, तो अभी एक ही Abstract Class बोल रहा है। मैं इसके आगे अगर एक और लिखना चाहूँ तो देखो फिर से एरर देगा, कहेगा भाई साहब ये क्या कर रहे हो, फिर से अलग, ऊपर तुमने डिक्लेयर नहीं किया, नीचे तुम यूज़ कैसे कर रहे हो, ठीक है। तो ये एब्स्ट्रैक्ट में हो रहा है, बट मतलब ये इंटरफेस में हो रहा है, बट तुम Abstract Classes को अगर ऐसे एक्सटेंड करते हो तो यहाँ पे इस चीज़ को इंप्लीमेंट कर सकते हो, ऐसे ऐसा करना ठीक है, यहाँ पे तब एरर नहीं देगा, बट क्योंकि इंटरफेस है थोड़ा स्ट्रिक्ट होता है तो इसलिए तुम यहाँ पे ऐसा नहीं कर सकते। अब मैंने ये बोला था कि तुम इसको एक्सटेंड करने के साथ इंप्लीमेंट भी कर सकते हो, तो इसका क्या मतलब था? तो इसका मतलब ये था, देखो यहाँ पे अगर मैं कुछ इस तरीके से लिखूँ, क्लास बी, एक क्लास बना ली मैंने, और मैं यहाँ पे एक्सटेंड करने के साथ इंप्लीमेंट करना चाहता हूँ तो मैं कर सकता हूँ। मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ ऐसे extends extends बी, कुछ इस तरीके से लिख सकता हूँ, ये कोई एरर नहीं देगा। मैं यहाँ पे रिफ्रेश करूँगा, देख सकते हो वही एरर दे रहा है जो पहले दे रहा था, ठीक है। मैं यहाँ से एक डिक्लेरेशन को यहाँ से हटा लेता हूँ और यहाँ से इसको हटा लेता हूँ, तो अब ये कोई एरर नहीं देगा। मैं यहाँ पे रिफ्रेश करूँगा, तुम देखोगे कोई एरर नहीं दे रहा, ठीक है। तो ये हम ऐसा कर सकते हैं। तो ये तो हो गया Abstract Classes और इंटरफेसेस के बारे में, ठीक है। मुझे पता है कि बहुत सारे कंफ्यूजन होगी, बहुत सारे डाउट होगी। अब इनका यूज़ अभी भी तुम्हें नहीं पता होगा कि हम इसका आखिरकार यूज़ कहाँ करेंगे प्रोजेक्ट में। तो अगेन मैं कह रहा हूँ कि जब तक किसी कॉन्सेप्ट का आमना सामना ना हो जाए, कोई ऐसा लॉजिक ना मिल जाए जो कि तुमसे बन ही ना रहा हो, तब तक तुम समझोगे नहीं। अब नॉर्मली तो तुम्हें अपना पर्सनल कुछ प्रोजेक्ट बनाना तो कोई भी चीज़ कहीं भी लिख दो, पर बड़ी बड़ी कंपनीज में क्या होता है कि अच्छे से कोड को मैनेज करना होता है, मेंटेन करके रखना होता है, तो वहाँ पे इंटरफेसेस, Abstract Classes का बहुत यूज़ होता है, ठीक है। तो वहाँ पे ज़्यादा यूज़ होगा। तो ये चीज़ें तुम्हें पता होनी चाहिए, क्योंकि एकदम से कॉन्सेप्ट से रूबरू होगा तो तुम कहोगे भाई साहब ये क्या खतरनाक चीज़ है, प्रोग्रामिंग तो मैंने सुनी नहीं थी कभी, ठीक है। तो इसलिए इंटरफेस का पढ़ना ज़रूरी है। तो यहाँ पे क्लासेस के बारे में हमने ज़्यादातर चीज़ें समझ ली हैं, ठीक है। एक लास्ट टॉपिक रह रहा है ट्रेट्स का। अब देखो, जैसा कि मैंने बताया था कि php के अंदर ये एक्सटेंड keyword जो है इसका use करके तुम एक क्लास को इनहेरिट कर सकते हो, बट सिर्फ एक बार में एक ही क्लास को इनहेरिट कर सकते हो। तुम ऐसा कर सकते हो कि यहाँ पे तुमने ए बी सी डी बनाया हो, ए को एक्सटेंड किया हो बी से, बी को एक्सटेंड किया हो सी से और सी को किया हो डी से, तो ए बी सी तीनों की प्रॉपर्टीज़ डी में है, ठीक है। तो ये मल्टी लेवल होगी, बट तुम ऐसा नहीं कर सकते कि तुमने क्लास ए बनाया हो और एक बार में ही ए बी और सी तीनों की प्रॉपर्टीज़ एक्सेस कर पाओ। तो इसी के लिए हमारे, अ, php के अंदर ट्रेट का कॉन्सेप्ट इंट्रोड्यूस किया गया। अब ट्रेट्स क्या होते हैं, ठीक है, चलो मैं बता देता हूँ। यहाँ पे हम इन चीज़ों को यहाँ से हटा लेते हैं इंटरफेसेस को, और यहाँ पे जैसे क्लासेस बनाते हो ना, सेम वैसे ही बनाना होता है, बस तुम्हें ट्रेट लिखना होता है क्लासेस की जगह, ठीक है। ट्रेट keyword लिखना होगा, ट्रेट कुछ इस तरीके से। अब यहाँ पे इसके बाद नाम लिखना होगा, मैं मान लो यहाँ पे दे देता हूँ क्लास का नाम। ये एक तरीके का क्लास जैसा ही है, ठीक है। क्लासेस के अंदर जैसे तुम फंक्शंस बना रहे थे, वेरिएबल्स बना रहे थे, इसके अंदर भी सेम रूल लागू होगा। तुम इसके अंदर प्रोटेक्टेड, प्राइवेट, पब्लिक बना सकते हो जैसा तुम चाहो, ठीक है। तो यहाँ पे मान लो मैं ए बना रहा हूँ, ठीक है। ए बनाने के बाद यहाँ पे सम प्रॉपर्टीज़ होंगी कुछ, मैं ऐसे लिख रहा हूँ, ठीक है। ये ट्रेट ए हो गया और मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ, ऐसी ट्रेट बी बना दिया मैंने, ठीक है। ये क्लासेस जैसे ही काम करेंगे, याद रखना इस चीज़ को। और ऐसे मैंने यहाँ पे सी बना दिया, तो ये ए बी सी तीन ट्रेट्स हो गए। अब मैं एक बार में एक ही क्लास को एक्सटेंड कर सकता हूँ, राइट। तो पर मैं चाहता हूँ कि मैं तीनों को use करना करूँ, तो कैसे करूँगा, मैं यहाँ पे लिखूँगा क्लास, क्लास, ठीक है, यहाँ पे क्लास लिखूंगा। एक काम करते हैं, हम सभी के अंदर एक वेरिएबल बना देते हैं कुछ इस तरीके से, पब्लिक dollar one A and dollar two A, actually A one क्योंकि हम पहला लेटर नहीं रख सकते हैं, ए टू, कुछ इस तरीके से मैं इसको कॉपी करूँगा, इसका मैं पोस्ट कर लूँगा और यहाँ पे बी और यहाँ पे बी, देन मैं इसको यहाँ पे भी पेस्ट कर दूंगा और देन यहाँ पे ये सी हो जाएगा और ये भी सी हो जाएगा। अब यहाँ पे मैं एक क्लास बना रहा हूँ जिसको मैं नाम दे रहा हूँ टेस्ट, ठीक है। अब ये टेस्ट एक्सटेंड किसी को नहीं कर रहा होगा क्योंकि मुझे एक बार में तीनों का एक्सटेंड करना है, तो मैं एक बार में तो क्यों का कर सकता हूँ, पर मुझे तीनों का एक्सटेंड करना है, तो कैसे करेंगे? मैं एक काम करता हूँ, सेव करता हूँ यहाँ पे। हम अब क्या करेंगे, इसका एक ऑब्जेक्ट बना लेते हैं, O B J is equal to new test, new test, ठीक है, ये हमने बना लिया। और मैं इसको प्रिंट आर करवा देता हूँ डॉलर ओ बी जे, ठीक है। अगर अभी मैं इसे सेव करूँ और अपने ब्राउज़र पे जाऊँ एंड रिफ्रेश करूँ तो देखोगे यहाँ पे टेस्ट ऑब्जेक्ट हमें रिटर्न हो रहा है कि ये टेस्ट का ऑब्जेक्ट और ये ब्लैंक है, ठीक है। अब ब्लैंक है, अब मैं इसके अंदर अगर इस किसी भी एक ट्रेट को यूज़ करना चाहता हूँ, मैं कैसे करूँगा, मैं यूज़ keyword का यहाँ पे यूज़ करूँगा। यहाँ पे लिखूंगा यूज़ स्मॉल में, ठीक है। देन यहाँ पे ये ट्रेट का नाम लिखूंगा, जैसे कि यहाँ पे ए, तो मैं यहाँ पे ए लिख देता हूँ, ठीक है। तुम देख सकते हो मैंने यहाँ पे यूज़ ए लिख दिया है। मैं फिर रिफ्रेश करूँगा तो तुम देखोगे ए ट्रेट के अंदर जितनी चीज़ें वो यहाँ पे आ रही हैं, ठीक है। मैं यहाँ पे अगर कॉमा लगा के लिखूँ बी एंड सी, देन यहाँ पे रिफ्रेश करूँ तो देखोगे ए बी और सी के अंदर जितने वेरिएबल्स हैं सारे मैं टेस्ट के अंदर एक्सेस कर पा रहा हूँ। तो इस तरीके से हम एक से ज़्यादा क्लासेस या एक से ज़्यादा ट्रेट्स को एक क्लास के अंदर यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो मल्टीपल इनहेरिटेंस ऐसे पॉसिबल है php के अंदर, ठीक है। तो ये एक चीज़ थी ट्रेट। और एक और चीज़ मेरे ख्याल से मैं भूलूँ स्टैटिक के बारे में। एक्चुअली हमने स्टैटिक वेरिएबल्स के बारे में पढ़ा था, राइट, बट हमने क्लासेस के अंदर उनका यूज़ नहीं पढ़ा। जैसे कॉन्स्टेंट्स होते हैं वैसे स्टैटिक्स ही होते हैं, हम उनको बिना ऑब्जेक्ट बनाए एक्सेस कर सकते हैं। मैं बना के दिखा देता हूँ, काम करते हैं। यहाँ पे मैं इसको ऐसे कर लेता हूँ, मैं यहाँ पे क्लास बनाता हूँ, क्लास, ठीक है, क्लास बना लिया। मैं यहाँ पे दे देता हूँ टेस्ट क्लास का नाम, और इसके अंदर अगर मुझे कोई भी स्टैटिक प्रॉपर्टी बनानी है तो मैं स्टैटिक फंक्शन बना सकता हूँ और स्टैटिक क्या कहते हैं वेरिएबल भी बना सकता हूँ। मैं स्टैटिक वेरिएबल कैसे बनाऊँगा, तो यहाँ पे लिखूंगा पब्लिक, पब्लिक पहले मैं एक्सेस मॉडिफायर लिखूंगा, देन लिखूंगा स्टैटिक keyword, स्टैटिक और देन वेरिएबल का नाम, जैसे कि हो गया यहाँ पे नेम, ठीक है, कुछ इस तरीके से। आप देखो ये एक स्टैटिक वेरिएबल है। इसी तरीके से अब इसको एक्सेस करने के लिए मुझे एरे वेरिएबल बनाने की जरूरत नहीं है, मैं इसको डायरेक्ट एक्सेस कर सकता हूँ बाहर, कुछ इस तरीके से। टेस्ट Scope Resolution Operator लिखूंगा जैसे कि हम Constant के वक्त कर रहे थे, और यहाँ पे लिखूंगा नेम, ठीक है। और इसके अंदर मैं वैल्यू लिख सकता हूँ मोनो, कुछ इस तरीके से। या अगर मैं यहाँ पे सॉरी डॉलर साइन लगेगा यहाँ पे, और यहाँ पे मैं अगर कोई वैल्यू अगर पहले से डाल दूँ तो मैं इसको एक्सेस भी कर सकता हूँ। मैं अगर यहाँ पे वैल्यू डाल देता हूँ, काम करते हैं हम यहाँ पे ऐसे मोनू, ठीक है। देन यहाँ पे इसको इको करवाते हैं, इको सेव करते हैं, रिफ्रेश करते हैं, तो तुम देखोगे मैं डायरेक्ट यहाँ पे बाहर इसको एक्सेस कर पा रहा हूँ पब्लिक को। अब ये पब्लिक होनी चाहिए क्योंकि स्टैटिक है, जाहिर सी बात है, तो मैं यहाँ पे बाहर एक्सेस कर पा रहा हूँ। सेम अंदर अगर यूज़ करना है कहीं तुम्हें किसी फंक्शन के अंदर, तो तुम्हें यहाँ पे ऐसे सेल्फ लिखना पड़ेगा, ठीक है। सेल्फ लिख के तुम एक्सेस कर सकते हो नेम को। यहाँ पे तुम्हें डॉलर साइन लगाना पड़ेगा, दिस में हम नहीं लगाते पर सेल्फ में हमें लगाना पड़ेगा, ये चीज़ ध्यान रखना, ठीक है। ओके, ठीक है, ओके। तो यहाँ पे इतना समझ में आ गया होगा तुम्हें। अब हम एक काम करते हैं, एक स्टैटिक फंक्शन भी बना के दे देते हैं। सेम है, यहाँ पे पब्लिक लिखना पड़ेगा। आप जो भी तुम स्टैटिक बना रहे हो उसको पब्लिक रखना ज़रूरी है, क्योंकि अगर पब्लिक नहीं होगा तो बाहर कैसे एक्सेस करोगे। तो हमें पब्लिक स्टैटिक हमने लिख दिया और यहाँ पे हम फंक्शन लिखेंगे। अब यहाँ पे फंक्शन का नाम लिखेंगे जो कि होगा नेम, और यहाँ पे इको करवा देंगे, इको मोनू इज नेम, कुछ इस तरीके से। यहाँ पे करली ब्रेसेस लगाएंगे, ठीक है, ये हो गया। अब इसको ये एक फंक्शन है तो फंक्शन को एक्सेस करने के लिए भी सेम डबल मतलब Scope Resolution Operator लगाएंगे, देन फंक्शन का नाम लिख देंगे कुछ इस तरीके से, ठीक है। अब क्योंकि ऑलरेडी इसके अंदर इको हो रहा है तो हम इसको बाहर इको नहीं करवाएंगे। मैं यहाँ पे सेव कर देता हूँ, यहाँ पे रिफ्रेश करूँगा तो तो मोनू इज नेम यहाँ पे लिखा आ रहा है, ठीक है। तो ये बेसिकली स्टैटिक है। हमने ऑलरेडी जैसे Constant के बारे में पढ़ा है वैसे ही स्टैटिक, बट तुम Constant में क्या था कि तुम सिर्फ एक Constant बना सकते हो। स्टैटिक में क्या है, तुम किसी भी वेरिएबल को स्टैटिक बना सकते हो, एरे को स्टैटिक बना सकते हो, फंक्शन को स्टैटिक बना सकते हो, जिसको भी चाहो उसको स्टैटिक बना सकते हो, बस ये ध्यान रखना वो पब्लिक हो, और तुम इसको बाहर ऐसे एक्सेस कर सकते हो Scope Resolution Operator का इस्तेमाल करके। तो मेरे हिसाब से हम सब कुछ समझ चुके हैं, ठीक है। मे भी कुछ रह रहा हो, I don't know, but मेरे हिसाब से मैं जितना सोच रहा था ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग के बारे में उतना ज़्यादा तुम्हें बता चुका हूँ। और ये सारी चीज़ें नॉलेज है अभी तो ये बस, ठीक है। हमने प्रैक्टिकली इस पर कुछ नहीं बनाया है, मे बी हम आगे जाके बनाएं। बहुत अगर मतलब तुम सोच रहे हो कि ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड से काम आसान कैसे होता होगा, देखो मैं तुम्हें बताता हूँ। अगर तुम माई का कनेक्शन करते हो ना तो कैसे करते हो? अब बहुत सारे लोग ये सोच रहे होंगे कि क्या ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग जो होती है एग्जिस्ट करती है, मतलब कोर में भी अगर हम यूज़ करना चाहें तो हम बिना क्लास बनाए, मतलब प्री डिफाइंड पहले से बनी हुई कुछ क्लासेस होती हैं क्या? बिल्कुल होती हैं। अगर जैसे कि तुम यहाँ पे सबको हटा दो, ठीक है, और यहाँ पे जैसे माई कनेक्ट करते हो, राइट, तो वो तुम ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड के थ्रू भी कर सकते हो, ऊप्स के थ्रू भी कर सकते हो। अब वो कैसे होगा, तो नॉर्मली तुम क्या लिखते हो, माई सीक्वल अंडर का कनेक्ट लिखते हो, उसके अंदर तुम लोकल होस्ट, अपना यूज़र नेम, अपना डेटाबेस का नेम, अपना पासवर्ड लिखते हो, देन कनेक्ट होता है, देन ठीक है, देन उसको तुम पास करते हो जब जब तुम क्वेरी बनाते हो। तो ये तुम ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड के थ्रू भी कर सकते हो। और यकीन मानो जब तुम ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड के थ्रू करोगे, ऊप्स के थ्रू करोगे, तब तुम्हें बहुत ईजी लगेगा, ऑब्जेक्ट्स के थ्रू करोगे तो बहुत ईजी लगेगा। अब वो कैसे, तो मैं यहाँ पे देखो एक बना देता हूँ। मैं यहाँ पे एक डीबी नाम का एक वेरिएबल बना रहा हूँ, इसके अंदर लिखूंगा न्यू, ध्यान देना मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ न्यू, और न्यू लिखने के बाद मैं क्या लिखूंगा, यहाँ पे लिखूंगा माई सीक्वल आई, यहाँ पे माई सीक्वल आई मैंने लिख दिया, ठीक है। ये एक माई सीक्वल आई का ऑब्जेक्ट है, ये प्री डिफाइंड क्लास है, मैं इसका एक ऑब्जेक्ट बना रहा हूँ, इसमें कंस्ट्रक्टर लगा इसलिए मैं यहाँ पे डेटा पास कर रहा हूँ, ठीक है। तो मैं यहाँ पे डेटा क्या पास करूँगा, तो यहाँ पे सबसे पहले होस्ट पास करनी पड़ेगी मुझे, मैं यहाँ पे पास कर देता हूँ, यहाँ पे मैं पास कर देता हूँ लोकल होस्ट, ठीक है। देन मैं यहाँ पे पास कर देता हूँ यूज़र नेम जो कि रूट है क्योंकि मैं लोकल होस्ट पे हूँ। देन मैं पासवर्ड ब्लैंक छोड़ूंगा क्योंकि लोकल होस्ट पे पासवर्ड जो होता है ब्लैंक होता है। देन यहाँ पे एक डेटाबेस का नाम देना पड़ेगा। मैं एक काम करता हूँ, अपने PHP माई एडमिन पे कोई डेटाबेस बना होगा उसमें से कोई एक डेटाबेस यूज़ कर लेता हूँ, ठीक है, शो करवाने के लिए, डेटा को दिखाने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे हम वेट करते हैं, ठीक है। तो देखो यहाँ पे किसी भी एक डेटाबेस को हम सिलेक्ट कर लेते हैं। मान लो पीजे नाम का एक डेटाबेस जो मैंने बना रखा है उसको मैं सिलेक्ट करता हूँ, यहाँ पे मैं पीजे लिख देता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे पीजे के अंदर देखोगे तो टेबल्स भी मिल जाएंगे कुछ में तुम, ठीक है। इसमें तुम्हें एडमिन्स नाम का एक टेबल मिल जाएगा जिसके अंदर एक एडमिन बना हुआ है, एक ही डेटा है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे एक है, ठीक है। तो ये हो गया। अब मैं इसको अगर प्रिंट आर करवाता हूँ तो तुम्हें क्या मिलेगा डॉलर डी बी के अंदर, देख लेते हैं डी बी, ठीक है। यहाँ पे मैं इको करवा लेता हूँ प्री, ठीक है, सेव कर लिया हमने। और यहाँ पे आके अगर मैं इसको रिफ्रेश कराता हूँ तो क्या मिलेगा, object of class MySQL could not be converted to string. यहाँ पे ये बोल रहा है, जैसे बात है प्रिंट कर रहे हैं, हमने यहाँ पे आर नहीं लिखा है, मेरी गलती है। मैं यहाँ पे सेव कर लेता हूँ एंड रिफ्रेश करता हूँ। तो अब तुम देखोगे हमें यहाँ पे क्या मिल रहा है, affected row zero, client information, client version, connect error number, connect error, ठीक है, बहुत सारी चीज़ें मिल रही हैं जिनका तुम यूज़ कर सकते हो। बट उससे भी कूल चीज़ क्या है कि तुम्हें अब अगर कोई क्वेरी लिखनी है, मान लो तुम्हें डेटा गेट करना है, ठीक है, तो तुम कैसे गेट करोगे, तो बहुत ही आसान तरीका हो जाता है जब तुम ऑब्जेक्ट्स के थ्रू चीज़ों को कर रहे होते हो, क्योंकि यही तुम्हें अगर नॉर्मली लिख के करना होता तो काफ़ी लंबा चौड़ा प्रोसेस होता, बट अभी अगर तुम्हें डेटा रीड करना है नॉर्मली तो इतना ईजी हो जाएगा तुम सोच भी नहीं सकते हो, ठीक है। चलो देखते हैं, ठीक है। तो देखो यहाँ पे हमें क्वेरी कैसे भेजनी है। अब मैं यहाँ पे एकदम सिंपल रखने वाला हूँ इस चीज़ को, तो मैं इन सभी चीज़ों को यहाँ से हटा देता हूँ। यहाँ पे सिंपली मैं क्या लिखूँगा, डॉलर डी बी लिख दिया मैंने यहाँ पे, ठीक है। मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ डी बी। अब जैसे मैंने बताया था हमें किसी भी ऑब्जेक्ट के अंदर मेथड्स को एक्सेस करना था, हम ऐसे एरो फंक्शन यूज़ करेंगे। यहाँ पे मैं लिखूंगा क्वेरी कुछ इस तरीके से, ठीक है। ये मैंने लिख दिया क्वेरी और यहाँ पे मैं लिखूंगा सिलेक्ट ऑल फ्रॉम एडमिन्स, ठीक है। ये मैंने लिख दिया सिलेक्ट ऑल फ्रॉम एडमिन्स, मैंने यहाँ पे सेव कर दिया। अब क्योंकि ये कुछ रिटर्न करेगा, राइट, तो मैं यहाँ पे काम करते हैं, हम यहाँ पे प्रिंट आउट करवा लेते हैं फिर से इसको, ताकि अंदर की चीज़ें दिखें तुम्हें तो ज़्यादा अच्छे समझ में आएगी। मैं यहाँ पे डॉलर डी बी कर लेता हूँ, सेव करते हैं और यहाँ पे इको कर लेते हैं हम प्री टैग को कुछ इस तरीके से। और यहाँ पे अगर मैं रिफ्रेश करूँ इसे तो देखो वो सेम पहले जैसा दे रहा है, ठीक है, क्योंकि अब हमें ये कुछ रिटर्न कर रहा होगा माई सीक्वल क्वेरी। तो यहाँ पे मैं एक वेरिएबल बनाता हूँ रिजल्ट, कुछ इस तरीके से, ठीक है। और यहाँ पे अब रिजल्ट को प्रिंट करवाते हैं, रिजल्ट, देन यहाँ पे रिफ्रेश करवाते हैं। तो तुम देखोगे करंट फील्ड ये दे रहा है, फील्ड काउंट ये दे रहा है, नंबर रोज ये दे रहा है, ठीक है। ये मुझे बता रहा है कि भाई साहब रिजल्ट के अंदर इतनी सारी डेटा है, ये चीज़ें हैं। तो यहाँ पे मुझे अगर अंदर का रोज चाहिए तो देख सकते हो यहाँ पे इतनी सारी चीज़ें दिख रही हैं। तो मुझे अगर चाहिए तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे लूँगा ऐसे एरो फंक्शन लगाऊंगा। इसमें भी ये भी एक ऑब्जेक्टिव रिटर्न कर रहा है, क्योंकि यहाँ पे देख सकते हो my S Q L I result, my S Q L underscore result object है ये। ये जो रिजल्ट के अंदर जो भी डेटा है, जो भी चीज़ आई है, वो क्या आई है, माई एस क्यू एल I object है, देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है। तो ये भी एक ऑब्जेक्ट है। तो रिजल्ट के अंदर भी मतलब और भी फंक्शंस है, तो मैं उनको एक्सेस कर सकता हूँ। कैसे करूँगा, रिजल्ट लिखूंगा, ठीक है। यहाँ पे तुमने रिफ्रेश किया तो यहाँ पे दिख रहा है, ठीक है। अब अगर मुझे अंदर की चीज़ें चाहिए तो मैं कैसे लिखूँगा, मैं यहाँ पे लिखूँगा जैसे तुम लिखते थे my S Q L I underscore fetch all, ठीक है। तो यहाँ पे सिर्फ तुम्हें फेच ऑल लिखना है, फेच ऑल कुछ इस तरीके से, और इसके अंदर तुम्हें पास करना पड़ेगा ट्रू, ताकि एसोसिएटिव वैल्यू मिले। यहाँ पे मैं रिफ्रेश करूँगा तब तुम देखोगे ये हमें एक एरे रिटर्न कर रहा है। मतलब देख सकते हो कितना ही सिंपल हो गया है। यहाँ पे मैं अगर रिजल्ट लिख रहा हूँ कुछ इस तरीके से, तो मैं रिजल्ट फेच ऑल करके एक्सेस कर सकता हूँ। अगर मैं सिर्फ इतना लिखता फेच एरे, अब ये भी पास करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। देन यहाँ पे रिफ्रेश करूँगा तो देखोगे ये एरे है जिसके अंदर एसोसिएटिव और इंडेक्स दोनों टाइप की वैल्यू, बट हमें सिर्फ एक ही रो रिटर्न करेगा। ऑल से अगर यहाँ पे मल्टीपल रोज होती तो सारे मिलती, पर यहाँ पे एक ही रो रिटर्न कर रहा है, ठीक है। तो ये देख सकते हो कितना ही सिंपल है। अगर मैं पूरे को यहाँ से हटा दूँ, क्लियर कर दूँ कुछ इस तरीके से, तो तुम देखो तीन लाइन में हमने डेटा गेट कर लिया है और कितना ही ईजी है, ठीक है। ये तो कनेक्शन के लिए है, तो ये तो सभी में सेम रहेगा, बाकी ये दो लाइन में हमने कोड को गेट कर लिया है। तो ये ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड के फ़ायदे हैं, ठीक है। मैं इतना डीप में नहीं जाऊँगा, तुम इसको और एक्सप्लोर कर सकते हो। मैं अगर ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड के बारे में एग्जाम्पल्स और भी चीज़ें, ठीक है, माई सीक्वल के बारे में और भी चीज़ें ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड में समझनी है तो डब्ल्यू थ्री स्कूल वेबसाइट है, वहाँ पर जाकर समझ सकते हो, काफ़ी डिटेल में दे रखा है, ठीक है। तो ये मैं वैसे सोचा था वीडियो ज़्यादा लंबी होगी, बट ज़्यादा लंबी हुई नहीं। और ये इस सीरीज़ का लास्ट वीडियो है क्योंकि मैं सब कुछ कवर कर चुका हूँ और ये काफ़ी क्रैश कोर्स जैसा था, राइट। काफ़ी कम टाइम में काफ़ी सारी नॉलेज है, तो आराम से टाइम ले लेके देखना, प्रैक्टिस करना। कोई भी डाउट है, कोई भी कुछ भी है तो बता देना। देखो मैं ना सीरीज़ में अच्छा नहीं हूँ, मुझे अब तुम बोलोगे कि ए बी सी डी सिखाओ तो वो उसमें अच्छा नहीं हो, तो इसलिए मैंने अपनी तरफ से जो भी हो सकता था php समझाने सिखाने के लिए वो मैंने किया है। मैं प्रैक्टिकल प्रोजेक्ट्स बताने और समझाने में ज़्यादा बढ़िया हूँ इन कंपेयर टू कोई लैंग्वेज एकदम कोर लेवल से स्टार्ट कर दो। फिर मैंने ट्राई किया, आई होप तुम्हें पसंद आई होगी सीरीज़। कोई भी तुम्हारा डाउट है तो तुम टेलीग्राम पे पूछ सकते हो, राइट, या मुझे डायरेक्ट कमेंट में कमेंट करके पूछ सकते हो, जैसे तुम कंफर्टेबल हो। और आई होप तुम्हें वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। मैं मिलता हूँ तुमसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and keep learning, keep coding, bye.